Very very good morning to all of you. नमस्कार आप सभी को, स्वागत है आप सभी का संडे की शानदार सुबह में। और आज संडे स्पेशल क्लास है जिसमें हम Mains Level Quadratic Equation को कवर करेंगे। ठीक है, क्वाड्रेटिक इक्वेशंस के सवाल अक्सर मेंस एग्जाम में आपको देखने को मिलते हैं और वो सवाल वैसे नहीं होते जो प्री में आते हैं। प्री में तो क्या होता है कि केवल आपको क्वाड्रेटिक इनइक्वालिटी वाले सवाल होते हैं कि रूट्स निकालो, कंपेयर करो, बताओ एक्स वाई से बड़ा है या छोटा है, है ना, that's it. लेकिन मेंस में जो आते हैं वो एक्चुअल में कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस होते हैं क्वाड्रेटिक पर बेस्ड, तो that is a part of algebra, है ना। सो, ये हम इसमें कवर करने वाले हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। और क्वेश्चन से पहले मैं थोड़ा सा आपको बेसिक्स का भी आइडिया दे दूं, राइट। बेसिक का भी आइडिया थोड़ा सा दे देता हूं ताकि आपको सवालों को समझने में, सॉल्यूशंस को समझने में कुछ ज्यादा खास परेशानी ना आए। ठीक है, आप आराम से सॉल्यूशन समझ पाओ। ऐसा नहीं हो कि मैं सॉल्यूशन करा रहा हूं और आपको कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है और आप जो है देख रहे हो कि सर ये बेसिक कहाँ से पढ़ें, तो वो भी आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए let's start, start करते हैं। देखो क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या होती है, टू डिग्री की इक्वेशन, ऐसी इक्वेशन जिसमें x की हाईएस्ट पावर टू हो, है ना। If the equation is there in terms of x, so any equation which is in the form of a x square plus b x plus c equals to zero is called a quadratic equation where a can not be zero, है ना। मतलब एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट जीरो नहीं हो सकता, समझ रहे हो। एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट जीरो नहीं होना चाहिए, एक्स का कोफिशिएंट जीरो होना हो सकता है, मतलब हो सकता है कि इक्वेशन में एक्स वाला टर्म ही ना हो, जैसे कि एक्स स्क्वायर माइनस फोर बराबर जीरो, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, है ना। या हो सकता है कांस्टेंट टर्म ना हो, लेकिन एक्स स्क्वायर का टर्म जरूर होना चाहिए। So a can not be zero. तो अब कोई भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन है उसके दो रूट्स होते हैं। मैं जल्दी जल्दी इंट्रोडक्शन दे रहा हूं, बहुत ज्यादा डेप्थ में नहीं जा रहा। लेट सपोज uh, इसके जो रूट्स हैं वो हैं अल्फा एंड बीटा, ठीक है, अल्फा एंड बीटा इसके रूट्स हैं। अब अगर दो रूट्स क्यों हैं, क्योंकि इसकी डिग्री दो है। अगर तीन डिग्री की इक्वेशन होती तो उसके तीन रूट होते, तो दो रूट्स हैं। अगर ये इसके रूट्स हैं तो ये रूट्स का मतलब होता क्या है कि जो वैल्यूज x की रखने पर ये इक्वेशन सेटिस्फाई हो जाए, मतलब ये लेफ्ट हैंड साइड पूरा जीरो के बराबर आ जाए। तो x बराबर अल्फा और बीटा रखने पर ये वैल्यू जो है पूरे एक्सप्रेशन की वैल्यू जीरो हो जाएगी। So that's why they are called root, है ना। तो कोई भी फंक्शन है, let suppose y equals to Y equals to a x square plus b x plus c, है ना। This is called quadratic function, right. अब इसमें जब आप x की वैल्यू कुछ ऐसी रखो ताकि y की वैल्यू जीरो हो जाए और इसका एक ग्राफ प्लॉट आप करोगे तो ग्राफ कुछ इस तरीके से आता है। क्वाड्रेटिक फंक्शन का जो ग्राफ है वो पैराबोलिक होता है, है ना। तो पैराबोलिक होगा तो कुछ इस तरीके से, सपोज मैं ग्राफ को लेकर चलता हूं, ये क्या हो गया, है ना, इस तरीके से ग्राफ आया। तो ये है हमारा एक्स एक्सिस और ये है हमारे पास वाई एक्सिस। तो जब x की कोई ऐसी वैल्यू रखो जब ये y को जीरो हो जाए, y की वैल्यू जीरो हो जाए, भाई x axis पर अगर ग्राफ इंटरसेक्ट कर रहा है मतलब वहां पर y की वैल्यू जीरो है, राइट। जैसे इस पॉइंट की मैं बात कर रहा हूं तो इस पॉइंट पर y की वैल्यू क्या है, जीरो है, right. So these two points are called the roots, है ना। तो यहां पर x की वैल्यू क्या होगी, x की वैल्यू यहां पर अल्फा होगी और x की वैल्यू यहां पर क्या होगी, बीटा होगी। तो these are the points alpha and beta, they are the roots, जहां पर y की वैल्यू क्या हो जाती है, जीरो, है ना। अब इसमें और थोड़ा डिटेल डिस्कशन करेंगे, लेकिन उससे पहले आप एक चीज समझिए कि अगर अल्फा एंड बीटा इसके दो रूट्स हैं तो मैं इस इक्वेशन को सबसे पहले अगर मैं a से इसको डिवाइड कर दूं तो ऐसे लिख सकता हूं x square plus b upon a x plus c upon a equals to zero. अगर मैंने पूरी इक्वेशन को a से डिवाइड कर दिया so same equation can be written in this form also, right. And if alpha and beta are the roots, I can write the same equation in this way, x minus alpha into x minus beta बराबर जीरो, है ना। इस तरीके से भी हम इसको लिख सकते हैं फैक्टर्स के फॉर्म में, x minus alpha into x minus beta बराबर जीरो। तो जब हम इसको थोड़ा सा सॉल्व करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, x square minus alpha plus beta into x minus alpha into minus beta मतलब प्लस अल्फा बीटा बराबर जीरो, यही मिलेगा, राइट। यस। अब आप अगर इन दोनों इक्वेशंस को कंपेयर करो, है ना, इनको आप कंपेयर करोगे, कंपेयरिंग दीज टू इक्वेशन, जब आप इनको कंपेयर करोगे ना तो आपको मिलेगा क्या, देखो एक्स स्क्वायर की जगह एक्स स्क्वायर है, माइनस अल्फा प्लस बीटा किसके बराबर है, बी अपॉन ए के बराबर है, यानी कि अल्फा प्लस बीटा किसके बराबर होगा, माइनस बी अपॉन ए, है ना। और अल्फा इंटू बीटा की जगह क्या दिखाई दे रहा है यहाँ पर, सी अपॉन ए, तो अल्फा बीटा किसके बराबर है, सी अपॉन ए के बराबर है, है ना। तो this is nothing but sum of the roots, right. Alpha plus beta क्या है, अल्फा बीटा जब रूट्स है तो अल्फा प्लस बीटा क्या हुआ, सम ऑफ रूट्स। तो sum of the roots of the equation is minus b upon a, and this is what product of roots, this is product of roots, equals to c upon a, ठीक है, product of roots is c upon a. तो सम ऑफ रूट्स का फॉर्मूला क्या हुआ, माइनस बी अपॉन ए, है ना, minus coefficient of x upon coefficient of x square, and product of roots क्या होता है, सी अपॉन ए, राइट। अच्छा, तो आप मुझे बताओ, अगर मैं ये इक्वेशन सपोज मैंने आपके सामने लिखी है two x square, two x square plus sixteen x, right, plus four equals to zero. Tell me what is the sum of roots of this equation. इसके दो रूट्स हैं अल्फा एंड बीटा, उनका सम क्या होगा और प्रोडक्ट क्या होगा, सम क्या होगा, प्रोडक्ट क्या होगा। सो सम ऑफ रूट्स इसमें क्या होगा, देखो माइनस बी अपॉन ए, है ना, माइनस बी अपॉन ए मतलब माइनस का सिक्सटीन अपॉन में टू, यानी कि सम ऑफ रूट्स हुआ माइनस एट, और प्रोडक्ट ऑफ रूट्स क्या हो गया, सी अपॉन ए, यानी फोर अपॉन टू, यानी कि two. This is product of roots, right. Sum of roots हो गया minus eight and product of root क्या हो गया, प्लस टू, ठीक है। अब कोई भी इक्वेशन अगर मैंने इस फॉर्म में लिख रखी है, आप देखो x square minus b upon a into x plus c upon a equals to zero, है ना। जैसे आपने यहां पर देखा कि क्या लिखा है, x square plus b upon a, या sorry plus b upon a into x plus c upon a equals to, इस फॉर्म में लिख रखा है। So what is this, b upon a is what, b upon a is nothing but, since sum of roots is minus b upon a, so b upon a को मैं क्या लिख सकता हूं, minus sum of roots, minus sum of roots, ठीक है, sum of roots into x और प्लस प्रोडक्ट ऑफ रूट्स। तो अगर आपको रूट्स का सम और प्रोडक्ट दोनों डायरेक्ट दे दिए जाएं तो आप रूट्स निकालोगे नहीं, आप सीधे सीधे क्या करोगे, इस तरीके से क्वाड्रेटिक इक्वेशन फ्रेम कर सकते हो, है ना। X square minus sum of roots into x plus product of root, direct ऐसे रखोगे आपकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन फ्रेम हो जाएगी यहाँ पर, राइट। अच्छा, अब थोड़ी सी आगे चलते हैं, बात करते हैं। देखो कोई भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन के जो रूट्स हैं ना, यूजुअली फैक्टराइजेशन मेथड से आप निकालते हो, जो कि आपने प्री एग्जाम की तैयारी करते समय भी सीखा होगा, है ना, कि सी वाले को आप दो पार्ट में ब्रेक करते हो ताकि सम बी के बराबर आ जाए, है ना, दो फैक्टर्स का सम, है ना। लेकिन अब अगर सपोज फैक्टराइजेशन से हम रूट ना निकाल पाए, कई बार ऐसा होगा कि हम फैक्टराइज नहीं कर पा रहे, है ना, रूट्स आर नॉन, मतलब इरेशनल रूट्स भी हो सकते हैं, है ना। तो हमारे पास रूट्स का एक फॉर्मूला है, दैट इज, आपने ये पढ़ा होगा बचपन में, x बराबर जैसे इक्वेशन है a x square plus b x plus c बराबर जीरो, तो इसके जो रूट्स हैं वो हैं x equals to minus b plus minus root b square minus four a c upon two a, है ना। This is called Shridharacharya method, है ना, श्रीधराचार्य फॉर्मूला, राइट। अब आप एक बात को यहां पर समझो कि ये जो b square minus four a c वाला पार्ट है ना, दिस इज कॉल्ड डिस्क्रिमिनेंट। ये जो रूट के अंदर वाला पार्ट है ना, this is called discriminant. Discriminant d equals to b square minus four a c, b square minus four a c, ये डिस्क्रिमिनेंट है ना। Why it is called discriminant, क्यों बोलते हैं डिस्क्रिमिनेंट इसको? क्योंकि this this number discriminant differentiates between the nature of roots और discriminates between the nature of roots. ये नेचर ऑफ रूट को डिसाइड करता है। ये पता, इससे आप डिस्क्रिमिनेंट की वैल्यू से आप पता कर सकते हो कि रूट्स कैसे होंगे। जैसे कि सपोज करो कि अगर मैं d की वैल्यू को जीरो रख देता हूं, ठीक है, सपोज d की वैल्यू को अगर मैंने जीरो रख दिया, अगर मैंने d की वैल्यू को जीरो रख दिया, देखो एक रूट आएगा प्लस के करस्पॉन्डिंग, एक रूट आएगा माइनस के करस्पॉन्डिंग, ये दो अलग अलग रूट होंगे। एक में आप एक बार आप प्लस रखोगे, एक बार माइनस रखोगे, दो अलग अलग रूट है। अब सपोज ये पार्ट आपने जीरो ही कर दिया तो ये पार्ट तो खत्म हो गया, तो प्लस माइनस का तो कोई महत्व ही नहीं बचा, है ना, प्लस माइनस का कोई भी मतलब यहां पर नहीं बचेगा। That means roots will be equal, ठीक है, दोनों roots alpha and equals to beta we can say, and they will be equal to what? अगर इस पार्ट को जीरो कर दोगे तो minus b upon two a के बराबर हो जाएंगे दोनों roots, minus b upon two a. So in this case you will get equal roots, है ना, in this case roots are equal. यानी कि अगर मैं ग्राफ के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं, ग्राफ के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं, तो मैं ये कह रहा हूं कि अगर मैंने यहां पर ग्राफ प्लॉट किया, सपोज ये वाई एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है, सपोज ग्राफ इस तरीके से आता है, इक्वल रूट का मतलब है कि दोनों सेम पॉइंट पर ये टच करेगा, एक ही पॉइंट पर टच करेगा, दो अलग अलग पॉइंट मिलेंगे ही नहीं। तो ये जो पॉइंट जहां पर ये एक्स एक्सिस को टच करता है वही उसी को तो रूट बोलते हैं। अब सिर्फ एक रूट मिल रहा है, मतलब ये सिर्फ एक ही पॉइंट पर इसको टच कर रहा है, right. So in this case roots are equal. जैसे एक एग्जांपल के तौर पर अगर हम देखें तो x square minus four x plus four equals to zero, ये एक इक्वेशन है, है ना। अब इसका डिस्क्रिमिनेंट अगर आप निकालोगे तो डिस्क्रिमिनेंट क्या है, b square minus four a c, यानी माइनस फोर का square minus four into a is what one and c is also four, so सोलह माइनस सोलह यानी कि जीरो। और अगर आप इसके रूट्स निकालोगे ना, this is nothing but x minus two whole square, ये जो वैल्यू बनी x minus two whole square बराबर जीरो।
तो इसके जो दो रूट्स आएंगे वो दोनों टू के ही बराबर होंगे, है ना। तो सिर्फ एक पॉइंट पर, सिर्फ एक ऐसा पॉइंट होगा जहां पर ये एक्स एक्सिस को टच करेगा, टच करके निकल जाएगा graph, right. So in this case you will get equal roots. Now second case is if suppose d is greater than zero, अगर d greater than zero है, डिस्क्रिमिनेंट पॉजिटिव, ये सारी चीजें काम की हैं, ऐसा नहीं है फालतू में बता रहा हूं, फालतू में ज्ञान नहीं दे रहा आप। ये इन सारी चीजों पर बेसिक कॉन्सेप्ट पर ही सवाल बनते हैं। अगर ये कॉन्सेप्ट आपके क्लियर है तो कोई भी सवाल आप कर लोगे, और ये क्लियर नहीं है तो चाहे जितनी प्रैक्टिस कर लो एग्जाम में सवाल नहीं बनेगा, ठीक है। तो ध्यान से समझना। तो हम ये कह रहे हैं कि अगर d की वैल्यू पॉजिटिव है तो एक रूट प्लस के करस्पॉन्डिंग, एक रूट माइनस के करस्पॉन्डिंग होगा। तो हम कह सकते हैं कि roots are real and equal, real and equal roots, equal क्यों, unequal, real and unequal roots, ठीक है। जैसे तो नॉर्मली एक ग्राफ अगर मैं बनाऊं यहां पर तो ग्राफ इस तरीके से बनेगा, ये एक्स वाई एक्सिस, ये x axis, this is y axis, this is x axis. Graph दो पॉइंट पर ये इसको कट करता हुआ जाएगा एक्स एक्सिस, तो you will get two distinct roots. अगर d की वैल्यू लेस देन जीरो हो गई, अगर d की वैल्यू लेस देन जीरो हो गई, डिस्क्रिमिनेंट आपका नेगेटिव हो गया, तो रूट के अंदर अगर कोई नेगेटिव क्वांटिटी आती है, so that means in that case you will get imaginary roots, है ना, इमेजिनरी रूट्स। तो इसका मतलब आपको क्या मिलेगा, इमेजिनरी रूट्स, क्योंकि रूट के अंदर नेगेटिव क्वांटिटी आपने रख दी ना, तो रूट्स क्या हो गए, कॉम्प्लेक्स रूट्स हो गए, इमेजिनरी रूट्स, ठीक है। अब इसका ग्राफ आपका होगा सर कैसे बनेगा, तो ग्राफ भाई ऐसे बनेगा, आप ये देखो, ये हमारे पास वाई एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है, ठीक है, ये वाई एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है। ग्राफ कैसे बनेगा, मतलब आपको एक रियल रूट मिल ही नहीं रहा, यानी कि ग्राफ कभी भी एक्स एक्सिस को टच ही नहीं कर रहा, ग्राफ जो है एक्स एक्सिस को टच नहीं कर रहा है ना, ग्राफ ऊपर से ही चला गया इससे बिना मिले, जब बिना मिले चला गया तो कोई रूट ही नहीं मिला, इमेजिनरी रूट मिला। सो इस तरीके से इसका ग्राफ बनेगा, ठीक है, यस और नो। तो अभी तक की बात समझ में आ रही है सभी को, यहां तक की चीजें क्लियर हैं, है ना। चलो तो अब हम कुछ कुछ सवालों से स्टार्ट करते हैं, है ना, तो जो लोग सवाल करने आए हैं उनका मन लग जाए थोड़ा। चलो उन्होंने ये कहेंगे कि सर आप तो बेसिक पढ़ा रहे हो, आपने कहा था कि मैं मेंस के सवाल कराऊंगा, सवाल ही कराएंगे, बहुत सारे सवाल हैं। जैसे पहला सवाल है, सारे के सारे आपके बैंकिंग एग्जाम पैटर्न पर बेस्ड क्वेश्चंस हैं, इस तरीके से पूछते हैं वो घुमा फिरा कर, बेसिक चीजें पूछते हैं लेकिन पूछते थोड़ा ट्विस्ट करके हैं। थर्टीन ए बी सी डी ये एक सीरीज है जहां पर मुझे ए बी सी डी की वैल्यू निकालने के लिए कुछ इक्वेशंस दी गई हैं। सबसे पहले X की वैल्यू हम कैसे निकालेंगे, यहां पर बोला है, आप भी सॉल्व करो, मैं भी इसको करता हूं क्योंकि लंबा सवाल है थोड़ा। X की वैल्यू है positive root of p square minus p minus twelve equals to zero. Now p square minus p minus twelve बराबर जीरो, इसके रूट्स आप कैसे निकालोगे? जैसे आप क्वाड्रेटिक सॉल्व करते हो ना, प्री में भी करते हो, उसी तरीके से करोगे। इसको दो पार्ट्स में ब्रेक करोगे, सम आना चाहिए माइनस वन, तो minus four into plus three कर दें, तो p की वैल्यू क्या हो गई, plus four and minus three. And value of a is, value of x is positive root of this equation. Now what is positive root of this equation? X. X equals to four. Positive root क्या है? फोर है, तो x की वैल्यू क्या हो गई? फोर हो गई, है ना, as per the given information. And y is nothing but the HCF of fifteen and x. तो y की जो वैल्यू है वो किसके बराबर है? HCF of fifteen and x. X is what? four. इन दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है। HCF मतलब हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। अब इनमें कुछ भी कॉमन नहीं है तो वन तो कॉमन होगा ही ना, तो y की वैल्यू वन हो गई। They are co prime numbers, तो इनका HCF क्या है? वन। तो y की वैल्यू हमारे पास आ गई वन। अब जरा इस सवाल पर चलते हैं। सबसे पहले दिया a प्लस फोर बराबर समथिंग। देखो a प्लस फोर की वैल्यू किसके बराबर है? A प्लस फोर बराबर x plus three whole square. x plus three square का मतलब फोर प्लस थ्री स्क्वायर यानी सेवन का स्क्वायर, सेवन का स्क्वायर माइनस y प्लस फोर का स्क्वायर यानी वन प्लस फोर का square five square, seven square forty nine, five square twenty five, forty nine minus twenty five is what? Twenty four. ठीक है, तो इसका मतलब a की वैल्यू कितनी आ जाएगी? बीस आ जाएगी यहां से। A की वैल्यू आ गई बीस। इसी तरीके से b की वैल्यू आप निकालो, b माइनस टू बराबर कितना होगा? देखो b माइनस टू बराबर बनेगा x plus y plus one की power five. What is x? X is four, four plus two की power five, one plus one is two, two की power five is thirty two, thirty two plus four is thirty six, thirty six minus a upon five, so thirty six minus a upon five, तो a upon five is what? Four, thirty six minus four is thirty two. तो b की वैल्यू क्या आ जाती है मेरे पास? थर्टी फोर आ जाती है यहां से। सही लिखा है कि नहीं? आप चेक कर लो, कैलकुलेशन यही आ रही है। यस, यही आ रही है। अरे बेटा सुधीर जी भाई आप ये बताओ कि अब इतने आसान, अब इसमें हिंदी में क्या करूं, एक्स को क्या लिखूं, वाई को क्या लिखूं, का खा गा घा में लिखूं? ये तो बिल्कुल सिंपल सा पैटर्न है, इसमें हिंदी की क्या जरूरत है आपको, तो बहुत बेसिक है। बताओ आप। अब हिंदी में होता क्या ना कि एक स्लाइड पर इंग्लिश आती है, फिर अगली पे हिंदी आती है। अब सॉल्व किस पे करूं, हिंदी वाली पर या इंग्लिश वाली पर? हिंदी थी मेरे पास इन सवालों की, मैं जानबूझकर नहीं रखी, अननेसेसरी स्पेस ऑक्यूपाई होता है, है ना। थोड़ा सा आप मैनेज करो। C minus C plus A minus B, तो C plus A is what twenty minus B is what thirty four, and that is equal to x minus one का whole cube. So x minus one का होल क्यूब मतलब फोर माइनस वन, थ्री का क्यूब ट्वेंटी सेवन, plus seven into y plus one यानी सेवन इंटू टू फोर्टीन, तो दिस इज व्हाट फोर्टी वन, ठीक है। तो c माइनस फोर्टीन, फोर्टीन इसमें ऐड करेंगे तो इसमें कितना हो जाएगा फिफ्टी फाइव, तो c की वैल्यू आ जाती है मेरे पास फिफ्टी फाइव। अब इसी तरीके से d की वैल्यू निकालूंगा, लास्ट वाली इक्वेशन देख लो, d minus a minus c, तो d minus a, a is how much twenty, minus c is how much fifty five, and that is equal to x minus two whole cube, यानी फोर माइनस टू का क्यूब यानी टू का क्यूब एट प्लस वाई की पावर एट यानी वन प्लस माइनस वन, तो वन से वन कट गया, तो d की वैल्यू कितनी आ गई seventy five plus eight, seventy five plus eight is eighty three, so d की वैल्यू आ जाती है मेरे पास eighty three. A B C D सभी की वैल्यू मेरे पास आ चुकी है, ठीक है। तो मुझे ई की वैल्यू निकालनी है, जरा देखो तो ये सीरीज क्या बनेगी मेरे पास, ध्यान से समझना। सीरीज है thirteen, a, a is how much twenty, b is how much thirty four, c is how much fifty five, d is how much eighty three, and now E, ठीक है। तो इसमें पैटर्न कोई दिखाई दे रहा है आपको, कोई पैटर्न दिखाई दे रहा है इस सीरीज में आपको, बताइए। पैटर्न देखो बड़े आराम से मिल जाएगा, कोई ज्यादा मुश्किल तो मुझे लग नहीं रहा। यहाँ पर सेवन है, यहाँ डिफरेंस कितने का है फोर्टीन का, यहाँ डिफरेंस कितने का है ट्वेंटी वन का, यहाँ ट्वेंटी एट का डिफरेंस है। तो सारी की सारी चीजें किसमें चल रही हैं, सेवन की मल्टीपल में चल रही हैं। तो नेक्स्ट आएगा थर्टी फाइव, थर्टी फाइव मतलब ई की वैल्यू कितनी आ जाएगी वन वन एट, ई की वैल्यू आ गई वन वन एट। तो ई किसके बराबर है इनमें से, आप ये देखो, E is equal to five a plus twelve, तो फाइव इंटू ए यानी sixty five, sorry a is what, this is a, a यहां से शुरू हो रहा है, ध्यान से देखना, this is a, this is b, this is c, this is d and this is E. तो फाइव ए प्लस ट्वेल्व, तो फाइव इंटू ट्वेंटी यानी हंड्रेड प्लस ट्वेल्व एक सौ बारह, एक सौ बारह तो नहीं है। नेक्स्ट ई बराबर two c plus eight, so two into c कितना हो गया one ten, one ten plus eight, yes एक सौ अठारह, यानी कि ये सही है, B option is correct, B is right. Clear है सभी को, बताइए। तो ये हुआ हमारा पहला सवाल। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन है, below given are three quadratic equations number one, two and three. The first equation is x की पावर a माइनस फाइव x की पावर b बराबर ट्वेंटी फोर। अब आप ये सोचो कि x की power a minus five x की पावर b बराबर ट्वेंटी फोर है। अब आपको a और b की वैल्यू तो नहीं पता, लेकिन जैसे ही आप इंस्ट्रक्शंस को पढ़ोगे तो आपको मिलेगा कि one of the root of equation one is eight. और शुरुआत में ही हमको दे रखा है कि there are three quadratic equation. जब ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है ना, तो यहां पर एक पावर टू तो होनी चाहिए, कोई ना कोई, है ना, कोई ना कोई एक पावर टू होनी चाहिए, और इसका एक रूट एट है। तो अगर मैं इसको टू रखता हूं और इसको वन रखता हूं, तो मैं चेक करता हूं एक बार, अगर मैं इसको टू रखता हूं और इसको वन रखता हूं तो ये क्या मिलेगा, x की power two minus five x की power one minus twenty four equals to zero, है ना। We have just put a equals to two and b equals to one to make it a quadratic equation, ठीक है। तो क्या इसका रूट एट है? बिल्कुल मुझे दिखाई दे रहा है आठ। इसको दो पार्ट्स में ब्रेक करोगे माइनस फाइव आना चाहिए, minus eight and plus three करेंगे तो x की वैल्यूज क्या आएंगी, plus eight and minus three आ रही है, यस आ रही है। तो यानी इसका एक रूट एट है, ये कंडीशन सेटिस्फाई हो गई, राइट। तो x की वैल्यू मुझे मिल गई, ओके। अच्छा, सेकंड इक्वेशन y के टर्म्स में है, लेकिन ये भी इक्वेशन में एक अननोन वैल्यू है विच इज व्हाट c, ठीक है। तो जरा देखो ये इक्वेशन क्या बनेगी, y square y square equals to four y plus c, ये मुझे दिया गया है। अच्छा, मुझसे बोला गया है कि one root is common in equation one and two, one and two में एक रूट कॉमन है। अब वो कॉमन रूट एट भी हो सकता है, माइनस थ्री भी हो सकता है, लेकिन आगे दिया गया है value of common root is less than minus one but greater than minus five. तो लेस देन माइनस वन एट तो नहीं है, माइनस थ्री है, माइनस थ्री जो है माइनस वन और माइनस फाइव के बीच में है, राइट। तो हम ये कह सकते हैं कि कॉमन रूट इज माइनस थ्री. अब माइनस थ्री कॉमन रूट है, मतलब माइनस थ्री इक्वेशन टू को भी सेटिस्फाई करेगा। अगर कोई नंबर किसी इक्वेशन का रूट होता है तो उस इक्वेशन को सेटिस्फाई करता है। तो हम ये कह सकते हैं कि माइनस थ्री अगर मैं यहां रखूंगा तो ये सेटिस्फाई करना चाहिए। तो माइनस थ्री का square must be equal to four into minus three plus c, ये होगा, राइट। तो c की वैल्यू बारह प्लस नौ कितनी हो जाएगी, इक्कीस। c की वैल्यू क्या आ गई, इक्कीस आ गई। एग्रीड। जब c की वैल्यू मेरे पास इक्कीस आ गई तो ये इक्वेशन मेरे पास क्या बन गई, y square minus four y minus इक्कीस twenty one equals to zero. अब इसको आप दो पार्ट्स में ब्रेक करो, सम आना चाहिए माइनस फोर, तो minus seven and plus three कर देते हैं। तो y की वैल्यू क्या हो जाएगी, plus seven and minus three, right, plus seven and minus three. Yes, तो इस इक्वेशन के रूट्स आ गए। अब आती है बात तीसरी इक्वेशन की। तीसरी इक्वेशन है, इसमें भी एक अननोन है, z square minus nine z plus d equals to zero, ठीक है। So z square minus nine z plus d equals to zero. अब इसके लिए कोई हिंट दे रखी है क्या, देखो, okay, difference between the roots of equation three is greater than two but less than six. अच्छा, one root is common, yes, one root is common between equation two and three. Equation two and three में भी एक रूट कॉमन है। इक्वेशन टू एंड थ्री में एक रूट कॉमन है, मतलब इसका रूट सेवन भी हो सकता है और थ्री भी हो सकता है, दोनों हो सकते हैं, राइट। अब मैंने कहा कि सपोज सेवन इसका रूट है, है ना, दोनों ही पॉसिबिलिटी है ना। मैंने अगर यहाँ सेवन रखा तो ये क्या होगा, मतलब सपोज सेवन एक कॉमन रूट है, तो मैंने अगर सेवन रखा तो सेवन का स्क्वायर minus nine into seven plus d equals to zero. तो डी की वैल्यू आ जाएगी sixty three minus forty nine which is what fourteen, which is correct कि d is a non negative integer जो सेटिस्फाई हो रहा है यहाँ पर। अगर d, अगर मैं y की वैल्यू माइनस थ्री को कॉमन रूट मानता हूं तो यहाँ पर क्या होगा, माइनस थ्री का square minus nine into minus three plus d equals to zero, ये आएगा, ठीक है। So this will be negative because this is positive, this is positive, उधर लेके जाएंगे तो नेगेटिव, तो डी यहाँ पर क्या आ जाएगा, नेगेटिव आ जाएगा, है ना, जो कि हमें नहीं चाहिए because d has to be a non negative integer. So that means d की वैल्यू फोर्टीन है, ये बात कंफर्म हो गई। डी की वैल्यू क्या है, फोर्टीन है। और अगर डी की वैल्यू फोर्टीन है तो ये वाली इक्वेशन मेरे पास क्या बन गई, z square minus nine z plus fourteen equals to zero. तो इसके दो रूट क्या आएंगे, सात और दो ले लें, seven and two, seven and two, seven तो दोनों में कॉमन रूट है, सेकंड और थर्ड में, सेवन एंड टू, ठीक है, दोनों रूट हो गए। अब पूछा क्या है, which of the following regarding the sum of the those roots of the equation one two three which are greater than other root is true. तो इन दोनों के जो बड़े रूट हैं उनके बारे में क्या ट्रू है, उनका सम। तो बड़े वाले रूट, इसका बड़ा वाला रूट क्या है, एट है, प्लस इसका बड़ा वाला रूट क्या है, सेवन है, और इसका बड़ा वाला रूट क्या है, सेवन। तो सात सात चौदह प्लस आठ बाईस, तो इनका सम आ रहा है बाईस। तो बाईस, sum is an even number between twenty one and thirty, yes it is true, ये एक इवन नंबर है इक्कीस और तीस के बीच में। Sum is an prime number, no it's not a prime number. Sum is an odd number, no it's not an odd number. Sum is a prime number, no, तो ए इज करेक्ट, ठीक है, ए इज राइट आंसर। देखो जितने भी लोग इस सेशन को देख रहे हो, मैं सीरियसली आपसे बोल रहा हूँ कि एक बार इस सेशन को शेयर कर दो, जितने लोगों ने अभी तक लाइक नहीं किया लाइक भी कर दो, है ना, ठीक है, आपका सपोर्ट बहुत जरूरी है इस चैनल के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, study the following information carefully, answer the related question. तो ये इक्वेशंस आपको दी गई हैं। One root of which of the following equations is same, इनमें से कौन सा रूट, कौन सी इक्वेशंस का ए, कौन से दो पेयर का एक रूट सेम है, बताइए जरा, ये आप ट्राई कीजिए, ट्राई करो और इसका आंसर बताओ मुझको। यस, हाँ जी बच्चों, ये देखने में ही खतरनाक है, वैसे है नहीं, है ना। देखो नाइन की पावर वन बाई टू क्या होता है, पहली इक्वेशन की अगर मैं बात करूं तो नाइन की पावर वन बाई टू यानी थ्री, और x की पावर सिक्स और उसकी पावर वन बाई टू मतलब x cube हो गया। अब आपको डर लगेगा कि सर क्यूबिक इक्वेशन आ गई, पर ऐसा नहीं है, ये डिवाइड बाई है थ्री एक्स, थ्री एक्स से डिवाइड भी हो रहा है, plus four root twenty five, root twenty five is five, five into four कितना हो गया twenty, and that is equal to eighty one, x square का स्क्वायर रूट कितना हो गया नाइन एक्स, ठीक है। तो थ्री से थ्री कैंसिल हो गया, एक्स से एक्स स्क्वायर टाइम्स कैंसिल हुआ, है ना। अब ये इक्वेशन मेरे पास बन गई x square minus nine x plus twenty equals to zero. तो इसको आप सॉल्व करोगे तो दो रूट आ रहे हैं, पांच और चार, एक्स की वैल्यू आ गई फाइव एंड फोर, राइट, एक्स की वैल्यूज हैं फाइव एंड फोर। सेकंड इक्वेशन है eighty one y power eight की पावर वन बाई फोर, eighty one की पावर वन बाई फोर मतलब पावर वन बाई फोर मतलब स्क्वायर रूट का भी स्क्वायर रूट, एट्टी वन का स्क्वायर रूट नाइन और नाइन का भी स्क्वायर रूट हो गया three, right. So this is three y square, three y square, one twenty one y square का स्क्वायर रूट मतलब eleven y minus six, so three y square minus eleven y plus six equals to zero, this is the equation, है ना, this is the actual equation. अब आप देखो कि इन दोनों को अगर मैं मल्टीप्लाई करता हूं तो अट्ठारह आता है, जिसको दो पार्ट्स में ब्रेक करेंगे माइनस इलेवन आना चाहिए तो माइनस नाइन और माइनस टू करेंगे, तो y की वैल्यू क्या आ जाएंगी, इनके साइन चेंज करो, plus nine plus two divide by three, three से डिवाइड कर दिया तो y की वैल्यू हो गई three and two by three, y की वैल्यूज भी आ गई। अब बात आती है z की, तो एट जेड स्क्वायर, ये इक्वेशन क्या बनेगी, eight z square sixteen into z by two मतलब माइनस एट जेड, अच्छा ये क्या होगा, minus fifteen plus seven z square बचेगा यहाँ पर कैंसिल होकर, ठीक है। So eight z square minus seven z square मतलब z square minus eight z plus fifteen equals to zero. Very easy equation, x z की वैल्यू क्या आएंगी फाइव एंड थ्री, because पांच इंटू तीन पंद्रह, पांच प्लस तीन आठ, ठीक है, राइट। तो पूछा गया है one of the root of which of the following equation is same, कहां पर आपको कॉमन रूट दिखाई दे रहा है, फर्स्ट वाली में और थर्ड वाली में, ए एंड सी में, है ना, तो option three is correct answer. अच्छा ए और बी में कुछ कॉमन है क्या? नो, ए और बी में कुछ कॉमन नहीं है। बी और सी में कुछ कॉमन है क्या? या बी और सी में भी कॉमन है, बी और सी में थ्री कॉमन है। So answer is second and third, both second and third, option D is correct, ठीक है, option D is right answer.
यस, आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला सवाल वेरिएबल के फॉर्म में आपको कोफिशिएंट दिए गए हैं। Study the information, answer the related question. पहली क्वेश्चन है x square minus a x minus one fifty six equal to zero, दूसरी बी और सी दिए गए हैं कोफिशिएंट, ठीक है। अब कोफिशिएंट निकालने के लिए कुछ हिंट भी दी जाएगी। Difference between the roots of equation one is twenty five and a is greater than zero. Okay, difference is twenty five and a is greater than zero, a is positive, मतलब ए की जो वैल्यू है वो पॉजिटिव है, ठीक है। LCM and HCF of equation root two, तो पहले इक्वेशन वन की बात करते हैं, ठीक है, पहले बात करते हैं हम इक्वेशन वन की। तो इक्वेशन वन के रूट्स कैसे हम निकालें बताइए। X square, x square minus a x minus one fifty six equals to zero. दोनों रूट्स का जो डिफरेंस है वो क्या है, ट्वेंटी फाइव है, है ना। आप मुझे एक बात बताओ कि ये वाला पार्ट क्या रिप्रेजेंट करता है, ये वाला पार्ट प्रोडक्ट ऑफ रूट्स, ये वाला part product of roots represent करता है ना, ठीक है। सो हमें पता है कि अल्फा इंटू बीटा है ना, अल्फा इंटू बीटा क्या होगा, दोनों रूट्स हैं, एक है अल्फा एक है बीटा, इनका प्रोडक्ट है माइनस वन फिफ्टी सिक्स और इन दोनों का डिफरेंस पच्चीस आना चाहिए, ठीक है। डिफरेंस क्या आना चाहिए, पच्चीस आना चाहिए, राइट। तो डिफरेंस, अब इसको दो पार्ट्स में मैं ब्रेक कर सकता हूं कि जिसमें डिफरेंस पच्चीस आए, तो इसको देखो this is multiple of three, ठीक है। थ्री से अगर मैंने इसको कैंसिल किया तो थ्री इंटू क्या लिख सकता हूं मैं इसको, फिफ्टी uh, टू, है ना, three into this is what, two into twenty six, two into two four, four into thirteen, पच्चीस कैसे आएगा, पच्चीस कैसे आएगा भाई? इसको अगर मैंने लिया देखो बारह और इसको लिया तेरह, है ना, तो अगर मैं एक रूट को ले लेता हूं माइनस ट्वेल्व और एक रूट को ले लेता हूं प्लस थर्टीन, तो इन दोनों का डिफरेंस पच्चीस हो गया कि नहीं हो गया बताइए, है ना। अब अच्छा, अगर एक को मैंने प्लस ट्वेल्व लिया और एक को माइनस थर्टीन लिया तो ट्वेल्व में से माइनस थर्टीन घटाओगे तब भी पच्चीस आएगा। Both possibilities are there, both are the possibilities. लेकिन अगर आप सम ऑफ रूट्स की बात करें, so since the value of a is positive, हम कहते हैं सम ऑफ रूट्स क्या होता है, sum of roots is minus coefficient of this, minus b upon a, तो minus of this number is plus a. यानी अगर ए पॉजिटिव है तो सम ऑफ रूट्स क्या होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए। सम ऑफ रूट्स पॉजिटिव यहां तो नहीं होगा, यहां तो सम कितना आएगा, इन दोनों का सम माइनस वन आएगा। So this is ruled out because their sum is negative.
तो ये इन दोनों रूट्स का सम पॉजिटिव है, मतलब पहली वाली इक्वेशन के जो रूट्स हैं वो है प्लस थर्टीन एंड माइनस ट्वेल्व, इनका डिफरेंस है ट्वेंटी फाइव, प्रोडक्ट वही है माइनस वन फिफ्टी सिक्स है ना, और इन दोनों का सम भी पॉजिटिव है। सो अल्फा एंड बीटा की वैल्यू आ गई थर्टीन एंड माइनस ट्वेल्व, ठीक है, राइट, बात समझ में आ रही है सभी को? थर्टीन एंड माइनस ट्वेल्व, यस और नो, ठीक है। अब दूसरी इक्वेशन की बात करेंगे। LCM and HCF of roots of equation two is 84 and 7। मैं इक्वेशन टू की बात कर रहा हूं, अभी इक्वेशन वन के रूट तो मुझे पता चल चुके हैं। इक्वेशन टू में देखो एक रूट है अल्फा और दूसरा रूट है बीटा। इक्वेशन टू की बात कर रहा हूं, इक्वेशन टू, एक रूट है अल्फा और दूसरा रूट है बीटा, दोनों नंबर का जो एचसीएफ है वो सेवन है। अब आपको पता है कि अगर दो नंबर का एचसीएफ कुछ भी है, दोनों नंबर अपने एचसीएफ के मल्टीपल होते हैं। जैसे मैं अगर ये कहूं कि 25 और 50 का एचसीएफ क्या है, 25 है ना। अब 25 और 50 दोनों ही 25 के मल्टीपल है, है ना। तो हम ये कह सकते हैं कि भाई देखो, अब ये कॉन्सेप्ट नंबर सिस्टम का है थोड़ा सा। पहले वाले नंबर को मैंने लिखा सेवन के वन और दूसरे को लिखा सेवन के टू, एक रूट को लिखा सेवन के वन और दूसरे को लिखा seven K two. And since I have taken out highest common factor, so K one and K two must be co-prime to each other. इन दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं बचा, क्योंकि जो कॉमन था ना हाईएस्ट कॉमन, वो मैंने बाहर लिख लिया है सेवन। तो K one and K two must be co-prime to each other. और हम ये जानते हैं कि नंबर्स, दोनों नंबर्स का जो प्रोडक्ट होता है N one into N two, दो नंबर्स का जो प्रोडक्ट होता है वो इनके एलसीएम और एचसीएफ के प्रोडक्ट के बराबर होता है। तो HCF is seven, LCM is eighty four. Number one plus number two बराबर product of LCM and HCF, ठीक। सेवन से गया सेवन टाइम्स, सेवन से गया ट्वेल्व टाइम्स, यानी K one into K two must be twelve. अब हम ये जानते हैं कि K one and K two must be co prime to each other, इनमें कुछ भी कॉमन नहीं होना चाहिए। तो बारह को आप दो, दो पार्ट्स में कैसे ब्रेक कर सकते हो, या तो आप कर सकते हो वन इंटू ट्वेल्व या आप कर सकते हो थ्री इंटू फोर, और तो कोई तरीका नहीं है। आप दो इंटू छह करोगे तो दो और छह में तो दो कॉमन है भाई, दो इंटू छह मैं नहीं लिख सकता ना, two and six are not co prime to each other, two is common between them. तो either it is one into twelve और three into four, these are the two possibilities. अब आप ध्यान से समझें इस चीज को, तो हमें दिया गया था, अच्छा तो इस केस में रूट्स क्या आएंगे, seven K one seven K two, तो रूट्स आएंगे सेवन एंड एट्टी फोर। और इस केस में रूट्स क्या आएंगे, seven K one seven K two, तो seven into three twenty one, seven into four twenty eight. अब थर्ड पॉइंट में मुझे दिया गया no root of equation two is seven, मतलब जो पहली वाली, पहला वाला केस है वो रूल्ड आउट हो गया क्योंकि सेवन आ रहा है यहाँ पर तो रूट। सेकंड केस बचा ट्वेंटी वन एंड ट्वेंटी एट, ठीक है, twenty one and twenty eight, these are the roots, ठीक। So what is the value of b? B is nothing but sum of roots, b is sum of roots, तो सम ऑफ रूट्स क्या हो गया, twenty one plus twenty eight which is what, forty nine. And what is the value of c? C is nothing but product of roots of this equation, यानी 21 into 28, अट्ठाईस इंटू एक अट्ठाईस कैरी हो गया दो, छप्पन और दो अट्ठावन, five eighty eight, this is the value of C. ठीक है, अब मुझे ए बी सी तीनों की वैल्यू पता है। ठीक है, तो ए की वैल्यू क्या थी, इन दोनों का सम अल्फा प्लस बीटा यानी कि वन, तो ए की वैल्यू मेरे पास क्या है वन, तो यहाँ पर इसकी वैल्यू हमसे पूछी गई है, तो इसकी वैल्यू क्या होगी, C is what five eighty eight minus A is one, one की power five into B is what forty nine, तो five eighty eight minus forty nine is five thirty nine, सही है, यस फाइव थर्टी नाइन आ रहा है, ऑप्शन सी। क्लियर है सभी को? एक बार वाई टाइप कर देंगे कमेंट बॉक्स में। Yes yes, option C is correct. अगला सवाल देखो, roots of equation one are m and minus five. पहली वाली इक्वेशन के जो रूट्स हैं वो m और माइनस फाइव है। Roots of equation two are m and five, इसके रूट्स हैं m और फाइव। तो find the equation whose roots are p and q. ऐसी इक्वेशन बतानी है जिसके रूट्स p और q हो, बताइए। चलिए देखते हैं कौन इसका आंसर निकाल सकता है। विजय कहने से वेरी टफ क्वेश्चंस। विजय ऐसे ही आते हैं मेंस में, मेंस की क्लास है तो उस लेवल के सवाल तो हम करेंगे ही ना थोड़े। Roots of equation one are m and minus five. पहली वाली इक्वेशन के रूट्स हैं m and minus five. Now you know कि पहली वाली इक्वेशन का जो सम ऑफ रूट्स क्या होगा, माइनस बी अपॉन ए, यानी कि इसका माइनस लगाया इसके आगे तो प्लस पी, तो पी की वैल्यू क्या हो गई, m minus five. Sum of roots, भाई एक रूट है m और एक का एक है माइनस फाइव, तो sum of roots is m minus five, है ना। And product of roots is what, minus five q, तो product of roots is minus five q and that is equal to m into minus five. Yes, product of roots is m into minus five. तो माइनस फाइव से माइनस फाइव कट गया, दैट मीन्स क्यू की वैल्यू किसके बराबर आ गई, एम के बराबर। ठीक है, ये एक चीज, ये दूसरी कंडीशन। अब तीसरा देखो, सेकंड वाली इक्वेशन के जो रूट्स हैं वो है m और फाइव, तो इसके सम ऑफ रूट्स क्या होगा, इसका ऑपोजिट साइन यानी four p plus one sum of roots, and that is equal to what, m plus five, m plus five.
ठीक है। तो four p equals to m plus five minus one is what, four, m plus four हो गया। एंड इसका प्रोडक्ट ऑफ रूट्स क्या होगा, तो प्रोडक्ट ऑफ रूट्स इसका होगा फाइव क्यू, राइट। फाइव क्यू की वैल्यू प्रोडक्ट ऑफ रूट्स के बराबर, एंड इसके जो रूट्स हैं एम इंटू फाइव, तो एम इंटू फाइव के बराबर, तो फाइव से फाइव कट गया, यानी क्यू की वैल्यू क्या हो गई, एम हो गई, क्यू की वैल्यू एम हो गई। तो यहां से तो कुछ मिला नहीं क्योंकि क्यू की वैल्यू तो एम पहले ही पता थी मुझे। अच्छा, पी की वैल्यू एम माइनस फाइव है जो मैं यहां पर रख सकता हूं, तो मैंने यहां पर रख दिया पी की वैल्यू एम माइनस फाइव के बराबर। सो फोर इंटू पी की वैल्यू मैंने रख दी m minus five, m minus five plus one equals to m plus five, right, m plus five. Four m minus m मतलब three m equals to this is उन्नीस प्लस पांच चौबीस, ठीक है, तीन से गया ये आठ बार, तो एम की वैल्यू क्या हो गई, आठ हो गई, राइट, एम की वैल्यू आठ हो गई, राइट, एम की वैल्यू क्या हो गई, एट हो गई। अब एम की वैल्यू अगर एट हो गई तो क्यू की वैल्यू भी एट हो गई, तो एम की वैल्यू एट, क्यू की वैल्यू भी हो गई एट क्योंकि एम एंड क्यू बराबर है। अच्छा, और पी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एम की वैल्यू अगर मैं आठ रखूंगा तो आठ माइनस पांच, पी की वैल्यू हो जाएगी तीन। अब मुझे वो इक्वेशन बनानी है जिसके रूट्स पी एंड क्यू हो, है ना। तो जब आपको रूट्स पता है तो इक्वेशन कैसे बनाते हैं, मैंने आपको बताया था शुरुआत में, आप याद कीजिए, शुरुआत में मैंने आपको बताया था इंट्रोडक्शन में, देखो ये रहा, ये रहा x square minus sum of roots into x plus product of roots, यही होती है इक्वेशन, है ना। तो रूट्स मुझे पता है पी एंड क्यू यहां पर, तो इक्वेशन क्या बनेगी, x square minus sum of roots, इन दोनों का सम कितना है eleven x plus product of roots, तो इनका प्रोडक्ट कितना है twenty four equals to zero. This is the equation, x square minus eleven x plus twenty four equals to zero. Yes, that means option E is correct. Clear है सभी को? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। कई बार क्वाड्रेटिक के क्वेश्चन इस फॉर्म में भी आते हैं, लैंग्वेज की फॉर्म में, जैसे कि ये सवाल है, A long pipe is cut into two unequal parts. The ratio of the thrice of the larger part to the thrice of the smaller part is square root of the ratio of the whole pipe to that of smaller pipe. Okay. Approximately what fraction of the length of the bigger part is the length of smaller part, है ना। तो हमें क्या चाहिए, स्मॉलर पार्ट जो है वो बिगर पार्ट का कितना फ्रैक्शन है, स्मॉलर अपॉन बिगर, ये चाहिए, ठीक है, स्मॉलर अपॉन बिगर, ये रेशियो मुझे चाहिए। बताइए जरा, ट्राई कीजिए आप एक बार खुद से।
हाँ जी, तो स्मॉलर एंड बिगर का रिलेशन हमको चाहिए कि स्मॉलर वाला जो पार्ट है वो बिगर का कितना फ्रैक्शन है। तो एक काम करते हैं, दो दो वेरिएबल लेने से फायदा नहीं है। आप कहोगे सर स्मॉलर को y मान लो, बिगर को x मान लो, दो वेरिएबल लेकर क्या करोगे? एक काम करो ना, स्मॉलर वाले पार्ट को वन मान लो और बिगर वाले पार्ट को x मान लो। तो वन बाई एक्स मुझे निकालना है, तो रोप की लेंथ को दो पार्ट है, एक बड़ा वाला हिस्सा यहां से मैंने इसको कट किया तो बड़ा वाला हिस्सा है सपोज x और छोटा वाला हिस्सा है वन। अब इस ये कंडीशन लगाओ, कंडीशन क्या है? Ratio of twice the larger part to the thrice of smaller part. तो इसका टू टाइम्स यानी टू एक्स और इसका थ्री टाइम्स यानी कि three, three into one is equal to, is equal to square root of, square root of ratio of whole pipe, whole pipe is what x plus one upon smaller pipe, तो स्मॉलर पाइप इज वन। ठीक है, ये कंडीशन है एज पर द क्वेश्चन। अब मैं क्या करता हूं, दोनों तरफ स्क्वायर करता हूं, तो this will become four by nine into x square बराबर एक्स प्लस वन, ये बनेगा। नाइन से पूरे में मल्टीप्लाई कर दोगे दोनों तरफ तो ये इक्वेशन क्या बन जाएगी मेरे पास, four x square minus nine x minus nine equals to zero. Nine into minus four is what, minus thirty six. इसको दो पार्ट्स में मुझे स्प्लिट करना है, सम आना चाहिए माइनस नाइन। तो कैसे करूंगा, बारह और तीन, माइनस बारह और प्लस तीन, ये कर देता हूं, है ना। Sum is minus nine, product is minus thirty six. तो जो x की वैल्यूज हो गई वो क्या हो गई, plus twelve and minus three, plus twelve and minus three. तो डिवाइड दिस बाई फोर, फोर से डिवाइड कर दिया। अब लेंथ can not be negative, तो नेगेटिव वाला रूट तो एलिमिनेट हो गया। सो x की वैल्यू मेरे पास क्या आ गई, थ्री आ गई। मुझे क्या चाहिए यहाँ पर, वन अपॉन एक्स, यानी कि ये हो गया वन अपॉन थ्री। तो वन अपॉन थ्री का मतलब zero point three three, option one. बताइए क्लियर है, बात समझ में आ गई सभी को?
चलो अगला सवाल देखो। Anu and Anurag work together to solve an equation. Anu and Anurag एक इक्वेशन को सॉल्व कर रहे थे, है ना, इनफैक्ट क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व कर रहे थे, है ना। आप लिख लेना चाहिए यहाँ पर सॉल्व अ क्वाड्रेटिक इक्वेशन, ठीक है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व कर रहे हैं। During their calculations, Anu mistakenly, mistakenly changes the coefficient of x, which leads to the roots of minus four and minus eight. Anu ने क्या किया, x का कोफिशिएंट चेंज कर दिया, जिसकी वजह से रूट्स गलत आए और रूट्स क्या आए minus four and minus eight. On the other hand, Anurag makes an error in the constant term resulting in the roots of seven and five. Find the correct equation. Anurag ने कांस्टेंट टर्म को चेंज कर दिया, है ना, जिसकी वजह से रूट्स आए सेवन एंड फाइव। तो क्या हम यहां से करेक्ट इक्वेशन निकाल सकते हैं, बताइए। थोड़ा सा लॉजिक लगाना पड़ेगा, हल्का सा बस, और ये सवाल मेंटली हो जाएगा अगर आप थोड़ा सा लॉजिक लगाते हो तो। यस, सोचो। X square minus twelve x plus thirty two equals to zero, Devesh का आंसर यहाँ पर आया। देखो एक बात मुझे आप बताओ कि अगर कोई भी पर्सन, जैसे ये एक इक्वेशन है a x square plus b x plus c equals to zero, ये इक्वेशन है। अगर अनु ने मिस्टेकनली एक्स का कोफिशिएंट चेंज किया है, मतलब अनु ने किसमें एरर की है, इसमें। अनु की एरर किसमें है, बी में, बी चेंज किया है उसने, लेकिन सी अपॉन ए तो सेम रहेगा ना, उसने ए और सी को तो छेड़ा नहीं है, तो सी अपॉन ए यानी कि प्रोडक्ट ऑफ रूट्स उसके हिसाब से सही आना चाहिए। भाई जो भी रूट्स उसके आ रहे हैं प्रोडक्ट ऑफ रूट सही आएगा, क्योंकि उसने सिर्फ बी को चेंज किया है, सी और ए को चेंज नहीं किया। तो प्रोडक्ट ऑफ रूट्स हम इसके अकॉर्डिंग निकाल लें, यानी कि हम कहेंगे भाई प्रोडक्ट ऑफ रूट्स क्या हो गया, अनु के अकॉर्डिंग प्रोडक्ट ऑफ रूट सही आएगा, तो जो इसके रूट्स है minus four and minus eight, तो इनका प्रोडक्ट कितना है थर्टी टू, तो इसके अकॉर्डिंग जो प्रोडक्ट ऑफ रूट्स है वो करेक्ट है, plus thirty two is actual product of roots. और अगर मैं अनुराग के अकॉर्डिंग देखूं तो अनुराग ने किसमें एरर की है, अनुराग ने चेंज किया है कांस्टेंट टर्म, तो कांस्टेंट टर्म उसने चेंज किया तो बी और ए तो उसके अकॉर्डिंग सही है। तो सम ऑफ रूट्स क्या होता है, बी और ए पर डिपेंड करता है, माइनस बी अपॉन ए, यानी कि उसके अकॉर्डिंग सम ऑफ रूट सही आएगा। तो सम ऑफ रूट्स अनुराग के अकॉर्डिंग निकाल लो, तो अनुराग के अकॉर्डिंग सम ऑफ रूट्स क्या आ रहा है, सेवन प्लस फाइव यानी कि ट्वेल्व, यानी कि ये प्रोडक्ट ऑफ रूट्स होना चाहिए और ये सम ऑफ रूट्स होना चाहिए। तो इक्वेशन क्या होना चाहिए, x square minus sum of roots into x plus product of roots thirty two बराबर जीरो। ये हमारी इक्वेशन हो गई। कौन सी इक्वेशन है ये? यस, ऑप्शन बी। ठीक है, चलिए अगला सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन है, arithmetic mean of the roots of a quadratic equation is nine by four. Arithmetic mean का मतलब एवरेज, उनका औसत नौ बटा चार है। And arithmetic mean of the reciprocals, मतलब रूट्स का जो रिवर्स है, रेसिप्रोकल है ना, उनका जो उल्टा है, उनका जो अरिथमेटिक मीन है यानी कि औसत है, एवरेज है, वो नाइन बाई फोर्टीन है। So find the equations in terms of p. तो p के टर्म्स में इक्वेशन क्या बनेंगी बताइए, टेल मी। हाँ जी, तो arithmetic mean of the roots of the quadratic equation is nine by four. So suppose roots are alpha and beta, तो इनका अरिथमेटिक मीन यानी alpha plus beta by two is equal to nine by four, ये अरिथमेटिक मीन है। तो अल्फा प्लस बीटा कितना हो गया नाइन बाई टू, यानी रूट्स का जो सम है वो आ गया nine by two, right, this is the sum of roots. अब arithmetic mean of their reciprocals, तो रेसिप्रोकल्स होंगे one upon alpha and one upon beta, right, और इनका अरिथमेटिक मीन मतलब this thing divide by two is equal to what, nine by fourteen. ये किसके बराबर है, नाइन बाई फोर्टीन के बराबर है। तो टू से गया ये सेवन टाइम्स, ठीक है। इसको मैं क्या लिख सकता हूं, ऊपर आएगा अल्फा प्लस बीटा और नीचे आएगा अल्फा इंटू बीटा, and this is equal to nine by seven. तो अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू यहां से उठाकर यहां पर रख दो, it is what nine by two. So nine by two upon alpha beta equals to nine by seven, right. Nine से नाइन कैंसिल हो गया, ठीक है। So alpha beta is what seven by two, alpha into beta is seven by two. So now I know the sum of roots and product of roots. तो अगर आपको सम ऑफ रूट्स और प्रोडक्ट ऑफ रूट्स पता है तो आप इक्वेशन कैसे फ्रेम करते हो? P के टर्म्स में बतानी है तो p square minus sum of roots into x, sum of roots is what nine by two, so nine by two into p plus product of roots, product of roots is what seven by two and that is equal to zero. ठीक है, टू से पूरे मल्टीप्लाई कर दो तो it becomes two p square minus nine p plus seven equals to zero, right. Two p square minus nine p plus seven equals to zero, that means option B is right answer. ठीक, ऑप्शन बी। अगला सवाल है, a quadratic equation in the form of px square plus qx plus 2 equals to 0। एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है जो किस फॉर्म में है, px square px square plus qx plus 2 equals to 0, right. Px square plus qx plus 2 equals to 0 इस फॉर्म में है, where the values of p and q belong to set 1 to 4। P and q की जो वैल्यू है वो एक से चार के बीच में है, मतलब p और q की जो वैल्यू हो सकती है वो क्या हो सकती है, वन हो सकती है, टू हो सकती है, थ्री हो सकती है, फोर हो सकती है, इनमें से कोई भी हो सकती है इस सेट में से। For how many set of values of p and q quadratic equation p this one will have real roots. अब भाई रियल रूट्स की कंडीशन क्या होती है, मैंने आपको शुरुआत में ही बताया था बेसिक में। What is the condition of real roots? तो रियल रूट्स की कंडीशन होती है भाई, discriminant should not be negative. अगर डिस्क्रिमिनेंट नेगेटिव हो गया तो रूट्स हो जाते हैं इमेजिनरी, है ना। तो discriminant must be real roots का मतलब है, रियल रूट्स का मतलब है कि discriminant must be either greater than और equal to zero, can not be negative. Discriminant is nothing but b square minus four a c. ठीक है, डिस्क्रिमिनेंट क्या है यहाँ पर, b square minus four a c. B की वैल्यू क्या है, क्यू, तो q square minus four a c, a is what p and c is what 2, must be greater than equal to 0. So we can say q square must be greater than equal to 8p, right? अब p और q की वैल्यू 1 2 3 4 में से कुछ भी हो सकती है, ठीक है। अब q की वैल्यू सपोज, अब यहां पर मैं कैसे पॉसिबिलिटीज निकालूंगा, मल्टीपल पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं। तो सपोज मैंने बोला कि भाई q की वैल्यू और p की वैल्यू क्या होंगी, मैंने q की वैल्यू हाईएस्ट रखी सपोज 4, q की वैल्यू मैंने रखी हाईएस्ट सपोज 4, तो p की वैल्यू क्या हो सकती है? तो q square is what, q अगर मैंने फोर रखा तो फोर, फोर का स्क्वायर सोलह, तो p की वैल्यू मैं वन भी रख सकता हूं तो एट इंटू वन, because सोलह जो है आठ से बड़ा होगा। P की वैल्यू दो रख सकता हूं तो आठ इंटू दो सोलह, तो p की वैल्यू यहां पर वन भी आ सकती है और टू भी आ सकती है, है ना। तो p की वैल्यू वन भी आ सकती है और टू भी आ सकती है। तो these two pairs are there जो कि इस इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई करेंगे। अच्छा, p की वैल्यू अगर मैंने थ्री रख दी तो ये तो सोलह है और ये चौबीस हो जाएगा, तो ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होगी, है ना। तो p की दो ही वैल्यू मैं रख सकता हूं। अच्छा, q की वैल्यू अगर मैं थ्री रखता हूं तो थ्री स्क्वायर इज व्हाट नाइन, और p की वैल्यू अगर मैं वन रखता हूं तो एट इंटू वन एट, तो दैट इज सेटिस्फाइड। अगर मैं p की वैल्यू दो रख दूंगा तो नौ और ये सोलह हो जाएगा, जो कि सेटिस्फाई नहीं होगा। अच्छा, q की वैल्यू क्या मैं टू रख सकता हूं, बिकॉज टू स्क्वायर तो फोर होगा, और p की अगर मिनिमम वन भी रखूंगा तो भी ये सेटिस्फाई नहीं होगा, राइट। तो केवल यही तीन पॉसिबिलिटीज मुझे यहां पर मिल रही हैं, ठीक है, only three possibilities, so option C, ठीक, option C, three possibilities are there, right. चलिए क्वेश्चन नंबर टेन, सवाल बहुत सारे हैं, थोड़ा जल्दी जल्दी चलते हैं ताकि आप एक सेशन में, एक सेशन ऐसा हो जिसके बाद आपको क्वाड्रेटिक के लिए बुक खोलने की जरूरत ना पड़े कभी भी, है ना, और उसको आपका जो समय है वो भी कम से कम वेस्ट हो, तो थोड़ा जल्दी चलेंगे, फास्ट चलेंगे। A quadratic equation in the form of y equals to this has two real roots. इसके दो रियल रूट्स हैं। Given that r is greater than zero and minima of the quadratic function we get at y equals to this. ठीक है, ये क्वाड्रेटिक फंक्शन था, y बराबर इतने पर इसका मिनिमा मिल रहा है। This is the minimum value और we can say minima, है ना। Y की वैल्यू जो मिनिमम वैल्यू पॉसिबल है वो ये है four p plus two q plus r. तो how many roots are positive, how many roots are positive. अच्छा मुझे एक बात बताओ, छोड़ो सब इस कहानी को छोड़ो, पहले ये बताओ कि अगर मैं आपसे ये कहूं कि एक इक्वेशन है a square minus four a, है ना, प्लस फोर इक्वल्स टू जीरो, इसके कितने रूट्स पॉजिटिव होंगे? या और थोड़ा ऐसे कर लो, a square minus five a plus six equals to zero, इसके कितने रूट्स पॉजिटिव होंगे? Without finding out the roots can I say कि इसके दोनों रूट पॉजिटिव होंगे? ये आपने बेसिक क्वाड्रेटिक इक्वेशन में पढ़ा होगा, जब आप प्री एग्जाम के लिए क्वाड्रेटिक पढ़ते हो, साइन मेथड पढ़ते हो, वहां पर आप ये देखते हो कि अगर ये वैल्यू नेगेटिव है, प्रोवाइडेड दिस इज पॉजिटिव, ये पॉजिटिव है, है ना, इसका कोएफिशिएंट पॉजिटिव है, ये नेगेटिव और ये पॉजिटिव है, तो ये होता क्या है, ये पॉजिटिव अगर हो गया तो ये माइनस प्लस होने पर दोनों रूट क्या होते हैं, इसके पॉजिटिव होते हैं। ये बात आप सभी जानते हैं, है ना। इतनी बेसिक क्वाड्रेटिक इक्वेशन तो सभी ने पढ़ी है प्री में, है ना। अगर नहीं पढ़ी तो आप ऐसे समझ लो कि अगर ये पार्ट नेगेटिव है तो सम ऑफ रूट्स हो गया plus five, sum of roots positive and product of roots is also positive. दो नंबर्स का प्रोडक्ट पॉजिटिव है मतलब दोनों सेम साइन के होंगे, या तो दोनों पॉजिटिव होंगे या दोनों नेगेटिव होंगे, क्योंकि ये पार्ट पॉजिटिव है ना, यानी दोनों रूट सेम साइन के होंगे।
और सम ऑफ रूट्स भी पॉजिटिव है तो दोनों नेगेटिव तो हो नहीं सकते, तो उनका सम पॉजिटिव कैसे होता, तो दोनों क्या होंगे, पॉजिटिव होंगे, है ना, दोनों क्या होंगे, both the roots are positive, right. ये वाली, ये वाला केस आपको पता है। जैसे अगर ये होता a square plus five a plus six equals to zero, तो मैं ये कहता हूं कि अगर ये पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव हो, तो ये प्लस प्लस होता है, प्रोवाइडेड ए स्क्वायर कोएफिशिएंट पॉजिटिव है, तो क्या होता है यहाँ पर कि दोनों रूट क्या हो जाते हैं, नेगेटिव हो जाते हैं। भाई द सेम लॉजिक, भाई अगर ये पॉजिटिव पार्ट है मतलब दोनों रूट सेम साइन के हैं और सम ऑफ रूट्स नेगेटिव है और दोनों रूट सेम साइन के हैं, तो दोनों नेगेटिव ही होंगे, है ना, दोनों पॉजिटिव तो हो नहीं सकते, तो यहाँ पर दोनों रूट होते हैं माइनस। और अगर इक्वेशन कुछ इस तरीके से आई, a square plus five a minus six equals to zero suppose, तो ये वाला पार्ट अगर नेगेटिव हो जाता है तो आपको कुछ और देखने की जरूरत ही नहीं है। पहले ये देख लो कि ये पॉजिटिव हो, ये वाला पार्ट नेगेटिव हो गया, सो that means दोनों रूट ऑपोजिट साइन के होंगे, यानी एक, सिर्फ एक रूट पॉजिटिव होगा और एक रूट नेगेटिव होगा। इतना कॉन्सेप्ट आपको साइन मेथड में आना चाहिए, तब आप ये सवाल कर सकते हो। देखो जरा इस क्वेश्चन को, अब इस सवाल की बात करते हैं। यहां पर मुझे एक इक्वेशन दी गई है, p x square, p x square plus q x plus r equals to zero, right. यहां पर मुझे ऑलरेडी दिया गया है कि r is positive, r is positive, है ना, ये नंबर जो है पॉजिटिव है, ठीक है। I have no idea about P and Q, तो P and Q की बात हम करेंगे। अब आप मुझे एक बात बताओ कि अगर मुझे इस फंक्शन का मिनिमा मिल रहा है, देखो क्वाड्रेटिक इक्वेशन में ना ग्राफ दो तरीके के होते हैं, एक तो कुछ इस तरीके का जो ऐसे ऊपर की तरफ मुंह इसका खुला हुआ है पैराबोला का, और कुछ ऐसे भी आ सकता है इस तरीके से। तो आप एक कॉन्सेप्ट याद रखिए कि ग्राफ ये यहां पर मुझे इस फंक्शन का क्या मिल रहा है, minima, this is minimum value, इसका मैक्सिमम तो कुछ है ही नहीं, इनफाइनाइट है, इसका मैक्सिमम कुछ है ही नहीं, इनफाइनाइट है। तो यहां पर क्या होगा, ए जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट होता है ना ए, उसकी वैल्यू पॉजिटिव होती है। अगर एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट पॉजिटिव है, ध्यान से समझना, फंक्शन में, नॉट इक्वेशन में, इक्वेशन में तो आप माइनस से मल्टीप्लाई करके नेगेटिव भी बना सकते हो इसको, मैं फंक्शन की बात कर रहा हूं, इस फंक्शन की, y बराबर ये, अगर इस फंक्शन में एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट पॉजिटिव दिया गया है तो ग्राफ ऊपर की तरफ जाता हुआ आएगा, इंक्रीजिंग फंक्शन आएगा। और जब इंक्रीजिंग फंक्शन है तो इसकी एक सर्टेन मिनिमम वैल्यू मुझे मिलेगी, मैक्सिमम कभी मिलेगी ही नहीं, इनफाइनाइट होगी। और अगर ग्राफ इस तरीके से आ रहा है, मतलब यहां पर I am getting some maximum value, minimum value, ये तो ग्राफ बढ़ता जाएगा आगे तक, तो माइनस इनफाइनाइट तक मिलेगी मुझे। तो यहां पर क्या होता है, a is less than zero, Now since I am getting some minimum value of this function, तो मिनिमम वैल्यू कब मिलती है? जब a की वैल्यू क्या हो, पॉजिटिव है ना, क्योंकि अगर a की वैल्यू पॉजिटिव होगी तो मैक्सिमम वैल्यू तो डिफाइन ही नहीं है, इनफाइनाइट है, मिनिमम वैल्यू मुझे मिलेगी। यानी कि इस फंक्शन में जो a का a की जगह क्या है यहाँ पर p है, तो ये वैल्यू क्या हो गई, पॉजिटिव हो गई। ये बात कंफर्म है, ये वैल्यू पॉजिटिव हो गई। Now what about q? तो q की वैल्यू मैं कैसे निकालूं, निकाल सकता हूं भाई। देखो मिनिमम वैल्यू ये मुझे कब मिलेगी, यहाँ पर देखो मेरे पास है p x square plus q x plus r, ये मुझे वैल्यू कब मिल रही है? आप सोचो ना कि अगर मैं x की जगह टू रख देता हूं तो two square four, four p and this is four q and this is what plus r, है ना, four p plus four q plus r. तो मिनिमम वैल्यू होगी क्या इसकी, बताइए फंक्शन की मिनिमम वैल्यू क्या होगी बताओ। जब मैं x बराबर फोर रख रहा हूं तभी तो इसकी मिनिमम वैल्यू आ रही है, है ना, x बराबर फोर रखने पर मिनिमम वैल्यू आ रही है। और किसी भी क्वाड्रेटिक फंक्शन की जो मिनिमम वैल्यू होती है वो x बराबर कितने पर आती है, आप सोचो जरा। तो ये समझो, देखो थोड़ा और डेप्थ में चलो कि भाई x की जो वैल्यू होती है ना क्वाड्रेटिक में, वो होती है minus b plus minus b square minus four a c. अभी आपको डिफरेंशिएशन सपोज नहीं आता तो मैं ऐसे समझा देता हूं, अपॉन टू ए, राइट। इसकी जो मिनिमम वैल्यू आती है वो इस पर आती है minus b upon two a पर। जब x बराबर minus b upon two a में रखता हूं ना तो मुझे मिनिमम वैल्यू मिलती है। तो यहां पर b की जगह क्या है आप बताओ, b की जगह यहां पर है q, तो minus q upon two into a, a की वैल्यू, a की जगह क्या है यहां पर p, and यहां पर मुझे मिनिमम वैल्यू मिल रही है तो x की वैल्यू मुझे क्या रखनी पड़ी, टू रखनी पड़ी है। x की जगह मुझे क्या रखना पड़ा है, टू, तब मुझे मिनिमम वैल्यू मिली है। मतलब मिनिमम वाला जो पॉइंट है वो क्या होगा, टू हो गया। अब मैं ये कह रहा हूं कि माइनस क्यू अपॉन पी किसके बराबर हो गया, टू इंटू टू फोर के बराबर। अब मुझे ये पता है कि p की वैल्यू ऑलरेडी एक पॉजिटिव वैल्यू है और यहां माइनस लगा हुआ है और इनका रेशियो मुझे क्या चाहिए, पॉजिटिव चाहिए, मतलब q की वैल्यू नेगेटिव होनी चाहिए, होनी चाहिए ना, तभी तो माइनस इंटू माइनस होकर पॉजिटिव आएगा। तो मैंने ये निष्कर्ष निकाला कि q की वैल्यू क्या होगी, नेगेटिव होगी। बात समझ रहे हैं सभी लोग, q की वैल्यू क्या होगी, नेगेटिव होगी। क्यों? क्योंकि p की वैल्यू ऑलरेडी मुझे पता है पॉजिटिव है, ठीक है। आप हमेशा याद रखो कि मैक्सिमा या मिनिमम किस पॉइंट पर मिलता है, x बराबर minus b upon two a पर, इस पर मिलता है, इसको याद रखिए, ठीक है। x बराबर minus b upon two a पर मैक्सिमा या मिनिमम मिलता है, जो भी होगा, है ना, based on the sign of x square, coefficient of x square, ठीक है। तो यहां पर मुझे मिनिमम मिल रहा है तो x बराबर इस पॉइंट पर मिलेगा, और मिनिमम किस पॉइंट पर मिल रहा है आप देखो, x की जगह मुझे टू रखना पड़ा है, है ना, x की जगह मैंने टू रखा है तभी तो ये मिनिमम मिला है, है ना। So this value must be equal to plus two. अब p की वैल्यू ऑलरेडी पॉजिटिव है, तो अब ये माइनस यहाँ लगा हुआ है, मुझे प्लस में रेशियो चाहिए, मतलब क्यू की वैल्यू नेगेटिव होगी तभी तो माइनस माइनस मल्टीप्लाई होकर फोर आएगा, प्लस फोर, राइट। यानी क्यू की वैल्यू नेगेटिव है, तो ये कौन सा केस बन गया, ये ये नेगेटिव और ये पॉजिटिव। अगर ये नेगेटिव और ये पॉजिटिव होते हैं तो दोनों रूट क्या होते हैं इसके, पॉजिटिव होते हैं। So how many roots of this equation are positive? We can say two roots are positive, option C. Clear है, टू रूट्स आर पॉजिटिव। अब जिसको डिफरेंशिएशन आता है उसको, उसके लिए चीज आइडेंटिफाई करना बेहद आसान है कि minus b upon two a पर मैक्सिमम मिनिमा क्यों मिला, क्योंकि जब आप इसको डिफरेंशिएट करोगे, जैसे कोई भी इक्वेशन है ए एक्स स्क्वायर, ये फंक्शन है y बराबर इतना a x square plus b x plus c, ठीक है। आप इसको मैक्सिमम मिनिमा निकालना चाहते हो तो d y upon d x आप निकालते हो, है ना, तो this is two a x plus b, ये इसका डिफरेंट डेरिवेटिव आया two a x plus b, और कांस्टेंट टर्म का डेरिवेटिव जीरो, एंड इसको आप जीरो के बराबर रखते हो तो x की वैल्यू यहाँ से कितनी आएगी, minus b upon two a के बराबर आएगी। तो at this point you will get maximum और मिनिमम वैल्यू, है ना। फर्स्ट डेरिवेटिव को जीरो के बराबर पुट करके मैक्सिमा या मिनिमा पॉइंट हम निकालते हैं, ठीक है। तो जिसको डिफरेंशिएशन आता है वो तो उसके लिए तो बहुत आसान है, और जिसको नहीं आता वो याद कर लो कि maximum minima minus b upon two a पर मिलता है मुझे, ठीक है। यस, क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए। Question number eleven is this, if a and b are the roots of the quadratic equation three x square, तो इसको ट्राई कीजिए, एक बार पढ़िए, सोचिए।
हाँ जी, तो बना किसी से आंसर ऑप्शन क्या आ रहा है? सी आ रहा है यहाँ पर, प्रवीण का आंसर। चलो देखते हैं। A and B are the roots of the quadratic equation three x square, three x square plus five x plus c equals to zero, ठीक है, where c is negative, c हमें दिया गया है लेस देन जीरो, मतलब c is negative. A and B इसके रूट्स हैं, राइट। अच्छा, मुझे यहां से सम ऑफ रूट्स तो मिल जाएगा ना, सम ऑफ रूट्स मिल जाएगा। Sum of roots is nothing but a, a plus b, तो a plus b becomes minus b upon a, यानी minus five upon three. And what is a into b? Product of roots, a into b, product of roots is what? C upon a, right? C upon a यानी c by three. अब मुझसे सवाल में दिया गया ये कि find the maximum value of this a upon b plus b upon a। तो a upon b plus b upon a अगर आप देखें तो a upon b plus b upon a, इसको मैं क्या लिख सकता हूं, ऊपर आ गया a square plus b square और नीचे आ गया एलसीएम इनका a b। A square plus b square को a plus b के टर्म्स में अगर मैं लेकर आना चाहूं तो मैं इसको लिख सकता हूं a plus b whole square minus two a b लिख सकते हैं, और अपॉन नीचे आ गया a b, right. So this is what a plus b whole square upon a b and minus two a b upon a b is what minus two, right. Now a plus b and a b both are known to you. So a plus b is minus five by three. So a plus b अगर minus five by three है तो इसका स्क्वायर करेंगे तो कितना आ जाएगा twenty five by nine, twenty five by nine upon a b की वैल्यू कितनी है c upon three, a b की वैल्यू है c upon three minus two, three से गया ये three times, so it is twenty five upon three c minus two, twenty five upon three c minus two, right, twenty five upon three c minus two. अब हमें इसकी मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है, that means c has to be minimum. C की वैल्यू क्या होनी चाहिए, मिनिमम होनी चाहिए। अब जब ये फंक्शन को मैक्सिमम, इस वैल्यू को मुझे मैक्सिमाइज करना है तो c has the maximum integral value. अच्छा ओके ओके, c की मैक्सिमम इंटीग्रल वैल्यू क्या हो सकती है बताइए, what is the maximum value of this when c has the maximum integral value. तो अब अब मुझे ये पता है कि भाई c is less than zero, c एक नंबर है जो लेस देन जीरो है, तो इसकी मैक्सिमम इंटीग्रल वैल्यू क्या होगी, माइनस वन। भाई जीरो से कम सबसे बड़ा इंटीजर कौन सा है, माइनस वन है ना, तो c की वैल्यू माइनस वन रख दो, तो twenty five upon three into minus one minus two, so it is what twenty five plus six is what thirty one upon minus three, तो minus thirty one by three, Minus thirty one by three, that means option A is correct. Yes, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। One of the positive roots of the quadratic equation ax square plus bx plus c equals to 0, where a equals to 1 is thrice that of other. एक रूट जो है दूसरे रूट का तीन गुना है, है ना। The sum of the coefficient of x and the constant term is 4. What is the value of b in the equation? Equation में b की वैल्यू क्या है बताइए। तो इक्वेशन है भाई हमारे पास क्या, ax square plus bx plus c equals to zero. अब सपोज इसका एक रूट है अल्फा और एक रूट है बीटा, एक रूट दूसरे का तीन गुना है, तो लेट सपोज ये थ्री के है और ये के हो गया, है ना। एक रूट दूसरे का तीन गुना है और ए की वैल्यू वन है, तो ए की वैल्यू वन है तो ए को हटा ही दो ना यहाँ से, ए की जरूरत ही नहीं है, ए इज वन। तो दिस इज द इक्वेशन, ठीक है। अच्छा, sum of coefficient of x and the constant term is four, यानी coefficient of x is what b and constant term is c, तो b plus c is what four, b plus c की जगह फोर दिया गया है। अच्छा, b की वैल्यू क्या होगी, हमें पता है कि भाई b की value b is nothing but, यहां पर जो सम ऑफ रूट्स होगा माइनस बी अपॉन ए, तो minus b is nothing but sum of roots यानी कि फोर के, तो b की जगह मैं क्या रखूंगा माइनस फोर के, b is minus four k and c upon one is product of roots, तो c की जगह क्या होगा three k into k, product of roots, तो c is nothing but three k square, c is nothing but three k square. तो b और c की जगह यहां पर रख दो, b की जगह रख दिया मैंने माइनस फोर के प्लस c की जगह रख दिया थ्री के स्क्वायर, इक्वल में आ गया क्या four, right. So this equation becomes three k square minus four k minus four equals to zero. चार इंटू तीन माइनस बारह हो गया ये, इसको माइनस चार चाहिए तो माइनस सिक्स प्लस टू कर देते हैं, के की value plus six minus two divide by three, three से डिवाइड किया, सो के कैन नॉट बी, अच्छा k can be, okay k can be negative also. अच्छा, लेकिन हमसे बोला है कि one of the positive roots of the equation is thrice the other. अब एक पॉजिटिव रूट दूसरे का तीन गुना है, दैट मीन दोनों ही रूट पॉजिटिव है। भाई अगर एक पॉजिटिव होगा, ये पॉजिटिव होगा तो थ्री के भी पॉजिटिव होगा ना, तो दैट मीन्स नेगेटिव वाला रूल्ड आउट हो गया। तो मेरे पास के की वैल्यू क्या आ गई, टू आ गई।
तो what is the value of b in the equation? तो b must be minus four k, minus four into k is what two, तो b must be minus eight, option D. Clear? Yes, बात समझ में आ रही है सभी को? यस, क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, how many real roots will be there for the equation this x square plus 27 mod x modulus of x plus 182 equals to 0. Now modulus is a function which makes everything positive. अगर कोई नेगेटिव वैल्यू भी है तो उसको पॉजिटिव बना देगा। तो how do you define this function? हम कह सकते हैं कि mod x is equal to, this is equal to x when x is positive and it is equal to minus x when x is negative. ठीक है, जैसे कि अगर मैं मॉड के अंदर थ्री को रखता हूं तो ये थ्री ही आएगा, लेकिन जब मैं मॉड के अंदर माइनस थ्री को रखूंगा सो इसका साइन चेंज हो जाएगा, ये बन जाएगा प्लस थ्री, है ना। साइन चेंज होने का मतलब x बन गया माइनस एक्स, तो minus of minus three is what plus three, है ना। तो अगर नेगेटिव नंबर रखते हो तो उसका साइन चेंज करके पॉजिटिव बना देता है, और पॉजिटिव तो पहले से ही पॉजिटिव है तो उसमें कुछ नहीं करता, उसको एज इट इज रहने देता है, एक्स की जगह एक्स ही आएगा। ठीक है, सो व्हाट अबाउट दिस, इसके रियल रूट्स कितने होंगे, इस इक्वेशन के रियल रूट्स कितने होंगे? This is a common sense based question, इसमें कुछ भी नहीं करना है। बताइए, कॉमन सेंस पर बेस्ड सवाल है, कुछ भी नहीं करना, कोई कैलकुलेशन नहीं, कुछ नहीं, इतनी हिंट दे दी काफी है। बिल्कुल दिवेश करेक्ट, जीरो। क्यों? क्योंकि भाई आप ये समझो ना कि एक्स स्क्वायर कोई भी नंबर का स्क्वायर है वो तो हमेशा पॉजिटिव होगा, और ये 27 into mod x, mod x is positive, 27 is positive, ये भी पॉजिटिव होगा, और मैंने देखा कि 182 भी पॉजिटिव है, तो तीनों चीजें प्लस हो रही हैं। अब तीन पॉजिटिव नंबर्स का सम क्या कभी जीरो आ सकता है? कभी नहीं आ सकता भाई। तीन पॉजिटिव नंबर्स को आप जोड़ोगे तो कभी जीरो आएगा? नहीं आएगा। So it can never be zero. So इसके जो रियल रूट्स होंगे वो जीरो होंगे, ये कभी भी सेटिस्फाई नहीं होगी इक्वेशन, किसी भी रियल नंबर के लिए ये इक्वेशन सेटिस्फाई नहीं होगी। So this has zero real roots. ठीक है, यस। चलिए आगे बढ़ेंगे, next question, question number 14, roots of the quadratic equation px square, px square plus qx plus r equals to 0, ठीक है, are 3 and minus 5 for some certain values of p, q, r. So what is the ratio of p is to q?
ठीक है, थ्री एंड माइनस फाइव। कुछ करना है क्या इस सवाल में? कुछ भी नहीं करना, ऐसे ही हो जाएगा। बताइए कॉन्सेप्ट से। अरे अब तक तो आंसर आ जाना चाहिए था भाई। एक बात बताओ, sum of sum of roots क्या होता है? Sum of roots is this upon this, यानी माइनस क्यू अपॉन पी, यही होता है ना सम ऑफ रूट्स, है ना? Sum of roots is minus q upon p. Yes, sum of roots is minus q upon p and this is equal to sum of root. तो इनका सम ऑफ रूट्स है क्या? Plus three and minus five, तो दिस इज माइनस टू। ठीक है, तो माइनस से माइनस कैंसिल हो गया। पी अपॉन क्यू मुझसे पूछा है, p is to q is what, one by two, इसका रिवर्स हो जाएगा one by two. That means option A is correct, right? Yes yes. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल है। The two roots of the quadratic equation px square plus qx plus r are both two digit numbers with same unit digits. दोनों के दोनों क्या हैं? टू डिजिट नंबर्स हैं और दोनों की यूनिट डिजिट सेम है। But q upon p square minus four into r upon p is not, uh, not divisible by 10. So which of the following is a possible value of unit digit of q upon 2p? Unit digit q upon 2p की क्या हो सकती है इनमें से, दिए गए नंबर्स में से? खतरनाक ये सवाल लग रहा है, खतरनाक। हम्म, वो था two digit numbers with the same unit digits. दोनों रूट्स इसके टू डिजिट नंबर्स हैं, दोनों की यूनिट डिजिट सेम है। ओके ओके, देखो हम ये कहते हैं कि भाई पी एक्स स्क्वायर, मेरे पास इक्वेशन है p x square plus q x plus r equals to zero, ये इक्वेशन है, राइट। अच्छा, अब मैं इसको क्या लिख सकता हूं, इसका सम ऑफ रूट्स क्या होगा, alpha plus beta. Alpha plus beta जो सम ऑफ रूट्स होगा वो क्या होगा, माइनस क्यू अपॉन पी, ठीक है। और प्रोडक्ट ऑफ रूट्स होगा alpha into beta, that is what, r upon p. Yes, this is sum of roots, this is product of roots, right. अब आप बात को ध्यान से समझना, मुझे दिया क्या गया है, q upon p square, q upon p square minus four r upon p, ठीक है। This number is not divisible by 10. What is q upon p? Q upon p is sum of roots, so I can write this as alpha plus beta का whole square, लिख सकते हैं इसको, और minus this is what 4 into r upon p can be written as alpha into beta, लिख सकते हैं। So this is nothing but alpha square plus beta square plus 2 alpha beta and minus का 4 alpha beta अलग से। So it will become x uh, alpha square plus beta square plus 2 minus 4 is minus 2 alpha beta. So I can say it is alpha minus beta whole square. Yes, बन गया। एंड सवाल ये कह रहा है, आप ये बात को ध्यान से समझना मेरे को, सवाल ये कह रहा है कि this is not divisible by 10, this is not divisible by 10। अच्छा, कोई भी चीज 10 से डिविजिबल कब होती है? कोई भी चीज 10 से डिविजिबल कब होती है मुझे बताओ। 10 से कोई भी चीज डिविजिबल कब होती है? आप कैसे डिसाइड करते हो? Very good Praveen, well done, बहुत सही बात आपने कही है यहाँ पर, एकदम परफेक्ट, एकदम परफेक्ट। आप मुझे बताओ कि कोई भी चीज 10 से डिविजिबल कब होती है? जब आप जब आप ये देखते हो कि नंबर के एंड में जीरो आ रहा है तभी तो आप बोलते हो कि 10 से डिविजिबल है। यस, अगर कोई भी नंबर जीरो में एंड होता है वही नंबर तो 10 से डिविजिबल होता है। ये नंबर 10 से डिविजिबल नहीं है, मतलब this number does not end in zero, does not end in zero. Yes, can I say that कि ये नंबर जीरो में एंड नहीं होगा, यूनिट डिजिट इज नॉट जीरो। अच्छा, लेकिन मुझसे तो ये कहा गया था कि सर यहां पर कहा गया था मुझसे कि these two alpha and beta have the same unit digits. अगर दो नंबर्स की यूनिट डिजिट सेम है सर तो उनका डिफरेंस तो जीरो में एंड होना चाहिए भाई। जैसे कि अगर मैंने एक नंबर लिया 43 और एक नंबर लिया 23, आप इनका डिफरेंस निकालोगे और उसका स्क्वायर करोगे तो ये तो जीरो में एंड होगा सर, तो 20 का स्क्वायर है ना, तो ये जीरो में एंड होगा। तो सर ऐसा क्यों हो रहा है कि जीरो में एंड नहीं हो रहा? जब दोनों की यूनिट डिजिट सेम है, अल्फा एंड बीटा बोला है ना, दोनों रूट्स की यूनिट डिजिट सेम है, तो उनके डिफरेंस की यूनिट डिजिट तो जीरो आनी चाहिए ना।
तो ऐसा क्यों हो रहा है? तो यानी कि ये कंडीशन तो पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि अगर दोनों की यूनिट डिजिट सेम है और दोनों नंबर पॉजिटिव है तो दोनों का डिफरेंस जीरो में ही एंड होगा, है ना। तो इसका मतलब क्या कि दोनों नंबर ऑपोजिट साइन के भी हो सकते हैं ना। अगर मैं एक नंबर को ले लेता हूं 43 और दूसरे को ले लेता हूं माइनस ट्वेंटी थ्री, अब आप इनका डिफरेंस निकालोगे तो वो जीरो में एंड नहीं होगा, क्योंकि जब आप डिफरेंस लोगे तो दोनों नंबर माइनस माइनस करके जुड़ जाएंगे, यस जुड़ जाएंगे, तो इसका स्क्वायर इसके एंड में जीरो नहीं आएगा, राइट। तो इससे कंक्लूजन ये निकलता है कि अल्फा एंड बीटा की यूनिट डिजिट सेम थी और फिर भी उनका डिफरेंस जीरो में एंड नहीं हो रहा, मतलब both are having same unit digit but both are of opposite signs. इसका मतलब alpha and beta are of opposite sign, दोनों ऑपोजिट साइन के नंबर हैं, क्योंकि अगर सेम साइन के होते और यूनिट डिजिट सेम है तो डिफरेंस की यूनिट डिजिट जीरो आ रही होती, पर ऐसा तो यहां पर नहीं हो रहा, यानी कि both are having opposite signs. अब दोनों ऑपोजिट साइंस के हैं, that means this q upon two p की अगर मैं बात करूंगा तो q अपॉन टू पी क्या बनेगा, देखो q अपॉन टू पी, तो q अपॉन पी तो मुझे पता है क्या है, q अपॉन पी क्या है, minus alpha plus beta, तो it is minus alpha plus beta by two. अब माइनस अल्फा प्लस बीटा, तो दोनों की यूनिट डिजिट सेम है, ये ध्यान में रखना, और दोनों ऑपोजिट साइन के हैं, तो जब दोनों को जोड़ोगे, जैसे कि ये इन दोनों को जब आप जोड़ोगे ना तो यूनिट डिजिट पर क्या आएगा, जीरो आएगा ना, क्योंकि यूनिट डिजिट अगर सेम है और ऑपोजिट साइन है तो जोड़ने पर जीरो हो जाएगी यूनिट डिजिट, यानी कि ये जो भी नंबर होगा वो किसमें एंड करेगा, जीरो में। और किसी भी नंबर, कोई भी नंबर अगर जीरो में एंड होता है उसको आप टू से डिवाइड करते हो तो एंड में क्या आता है, जैसे कि आप दस को दो से डिवाइड करो तो क्या आएगा, पांच आएगा, बीस को दो से डिवाइड करोगे तो दस आएगा, है ना, तीस को दो से डिवाइड करोगे पंद्रह आएगा, चालीस को दो से डिवाइड करोगे बीस आएगा, पचास को दो से डिवाइड करोगे पच्चीस आएगा, साठ को दो से डिवाइड करोगे तीस आएगा। तो या तो एंड में पांच आएगा या एंड में जीरो आएगा, मतलब unit digit can be either five और zero, this can be the unit digit, unit digit can be either five और जीरो। तभी तो पूछा है which of the following is possible value, तो zero is possible, yes, because two possibilities are there, उनमें से एक पॉसिबिलिटी आपको ऑप्शन में दे रखी है जीरो। क्लियर है बात, बताइए सभी को समझ में आ रहा है? था एकदम बेहतरीन वाला सवाल, यस। चलिए, तो सवाल बहुत ही शानदार था। अगला सवाल देखो, quadratic equation x square plus p x plus q equals to zero, zero यहां पर मिस हो गया, has uh, roots x and y such that LCM of x and y is 36 and HCF is 3. तो टोटल नंबर ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन आप कैसे कितनी बना सकते हो ऐसी जहां पर x and y are natural number, this is given to you. तो x and y तो देखो अगर HCF 3 है, HCF क्या है 3 एंड LCM क्या है इनका 36। तो मैं नंबर्स को कैसे मानता हूं, अगर दो नंबर्स का LCM मुझे सॉरी HCF दिया जाता है, so let's suppose first root is what 3k and second root 3k1 and y y is what 3k2। दोनों नंबर अपने HCF के मल्टीपल होते हैं, where k1 and k2 are co-prime numbers। अभी हम एक क्वेश्चन में ये सब कर चुके हैं, है ना। चलिए, तो दोनों नंबर्स का जो प्रोडक्ट होगा x इंटू वाई, यानी पहला नंबर है 3k1 और दूसरा नंबर है 3k2, दोनों नंबर्स का product equals to HCF into LCM। HCF is 3, LCM is 36, right। 3 से 3 कैंसिल हो गया, 3 से गया 12 टाइम्स, यानी यहां से आ गया मेरे पास k1 k2 which are co-prime to each other, इनका जो प्रोडक्ट है वो 12 के बराबर है। तो को प्राइम कैसे बनेंगे, तो एक नंबर हो जाएगा या तो 1 और ये हो गया 12, तो 1 और 12 में HCF 1 है तो दे आर को प्राइम, इनमें कुछ भी कॉमन नहीं है। या फिर 3 एंड 4 कर सकते हैं, 2 एंड 6 नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? Because 2 and 6 are not co prime to each other. भाई अगर आप 2 एंड 6 रख दोगे तो ये हो जाएगा 6 और ये हो जाएगा 18, तो 6 और 18 का HCF 6 होगा ना कि 3, है ना। So that's why this does not satisfy. तो मेरे पास दो वैल्यूज आई k1 k2 की, मतलब k1 एक, मतलब मेरे पास x और y की वैल्यू यहां से आ जाएंगी कितनी, x और y की वैल्यू आ जाएंगी 3k1 3k2, यानी 3 एंड 36, और यहां पर x एंड y की वैल्यू आ जाएंगी 9 एंड 12। सो एक इक्वेशन इसके करस्पॉन्डिंग बन जाएगी, एक इक्वेशन इसके करस्पॉन्डिंग बन जाएगी। So we will get two such quadratic equations. ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। Question number 17। If the sum of roots of the quadratic equation is equal to sum of the squares of their reciprocals, then which of the following is or are true? ठीक है, so the equation is px square plus qx plus c equals to 0, है ना। तो sum of roots, sum of roots का मतलब अल्फा प्लस बीटा, यही बोला ना। If if sum of roots of the equation is equal to sum of the squares of their reciprocals, तो sum of the squares of the reciprocals, ये उल्टा लिखा होना चाहिए, रेसिप्रोकल इधर आना चाहिए, स्क्वायर इधर आना चाहिए, sum of the reciprocals of their squares, है ना, उल्टा लिख गया है ये, sum of reciprocals of their squares, तो इनके स्क्वायर्स के रेसिप्रोकल्स, ठीक है, इसके बराबर है। तो that means alpha plus beta बराबर this will become alpha square plus beta square, और नीचे आएगा alpha square into beta square, यानी alpha into beta whole square. अब मुझे यहां से पता है कि अल्फा प्लस बीटा क्या होगा, alpha plus beta is what, minus Q upon P, ठीक है, and alpha into beta is what, C upon P, right, sorry this is R is given here, so R, so R upon P, ठीक है, this is R, R upon P, ठीक है। Alpha square plus beta square मुझे नहीं पता, तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं ना, alpha plus beta whole square minus two alpha beta upon alpha into beta whole square, ठीक है। अब अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू यहां से उठाकर अल्फा प्लस बीटा और अल्फा बीटा की वैल्यू यहां रख दोगे आप, दोनों को इक्वेट करोगे तो P और Q और R में एक रिलेशन आ जाएगा, बड़े आराम से आ जाएगा, मतलब बिल्कुल ही मुश्किल नहीं है, ठीक है, समझ रहे हो बात को। So you can solve it. इसके बाद आप अल्फा प्लस बीटा और अल्फा बीटा की वैल्यू ये वाली उठाकर यहां रख देना, get you will get a relation. आगे बढ़ते हैं, question number 18। There is a quadratic equation which is in the form of px square plus qx plus r equals to 0. Px square, px square plus qx plus r equals to 0 along with three conditions. तीन conditions भी यहाँ पर मुझे दी गई हैं। हाँ, ये तो बड़ा ही प्यारा सा सवाल दिखाई दे रहा है मुझे। देखो, पहली कंडीशन है only the value of p is correct. अगर सिर्फ और सिर्फ p की वैल्यू करेक्ट हो तो इसके जो रूट्स हैं वो वन बाई टू एंड one होंगे। अगर सिर्फ और सिर्फ q की वैल्यू करेक्ट हो, मतलब p और r गलत हो जाए, सिर्फ q correct हो, तो रूट्स आएंगे थ्री एंड फोर। और अगर सिर्फ और सिर्फ r की वैल्यू करेक्ट होगी तो रूट्स आएंगे माइनस वन एंड माइनस थ्री। तो what is the equation of the quadratic, what is the quadratic equation having the sign opposite to that of the previous quadratic equation? तो ये जो क्वाड्रेटिक बनेगी ना इन कंडीशन से, जो एक्चुअल में क्वाड्रेटिक आएगी उसके ऑपोजिट साइन वाले रूट्स की इक्वेशन क्या आएगी? तो क्या करेंगे इसमें, देखो, हम्म देखो सोचो जरा क्या कर सकते हैं। ये तो जासूसी वाला काम हो गया एक तरीके से, है ना।
कि आप सीबीआई में हो और आपको एक टास्क दिया गया है कि केवल पी की वैल्यू करेक्ट है तो रूट ये आ रहे हैं, केवल क्यू करेक्ट है तो रूट ये आ रहे हैं, केवल आर करेक्ट है तो रूट माइनस वन माइनस थ्री आ रहे हैं। तो ये तो जासूसी वाला काम है और इसमें थोड़ा दिमाग मतलब लॉजिक लगाना पड़ेगा और कुछ नहीं है, है ना। कैलकुलेशन बिल्कुल भी नहीं है, लॉजिकली आप सोचोगे तो बन जाएगा। स्टडी मटेरियल कह रहे हैं सर ये फ्री बैच तो काफी काफी लोगों के पेड बैच से भी ज्यादा इफेक्टिव लग रहा है। Thank you so much study material. हम पेड फ्री में कोई ऐसा हम डिफरेंस नहीं करते हैं, है ना। जब पढ़ाना है तो इक्वल पढ़ाना है, ऐसा नहीं कि घटिया घटिया फ्री में पढ़ा दो, बढ़िया बढ़िया के लिए पेड में आ जाओ। ये सब स्ट्रेटेजी मैं फॉलो नहीं करता हूँ। देखो जरा, सबसे पहले फर्स्ट कंडीशन है कि अगर मैं रूट लेता हूं वन बाई टू एंड वन, ठीक है, तो मेरे पास इक्वेशन क्या बनेगी, x minus one by two, है ना। या हम ये कह सकते हैं कि रूट्स आर वन बाई टू, तो हमें पता है कि देखो इक्वेशन कैसे बनाते हैं, x square minus sum of roots into x plus product of roots, है ना। तो x square, x square is what, this is x square minus sum of roots, sum of roots इन दोनों का सम कितना हो गया, three by two into x plus product of roots, product of roots is what, one by two into one यानी कि one by two, and that is equal to zero. अगर मैं इसको टू से मल्टीप्लाई कर देता हूं तो this equation becomes two x square minus three x plus one equals to zero. यहां पर आप एक चीज और ऐड कर लो इसमें, condition is P Q R are integer, ठीक है। अब आप जरा एक चीज देखो कि आप इस इक्वेशन को देखोगे तो इसमें क्या थी, only value of p is correct, तो value of p is correct. P क्या है, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, तो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट यहां पर क्या है, टू, तो यहां से मेरे पास पी की वैल्यू आ गई टू, बिकॉज पी की वैल्यू तो करेक्ट है यहां पर, तो पी की वैल्यू टू आ जाती है। अब मैं लगाऊंगा दूसरी वाली condition, Q is correct, the roots are three and four, तो अगर रूट थ्री एंड फोर है तो इक्वेशन क्या बनेगी, x square minus three plus four यानी सेवन एक्स और three into four is what, twelve बराबर जीरो। तो यहां पर क्यू की वैल्यू करेक्ट है, यहां पी करेक्ट था, यहां क्यू करेक्ट है, तो क्यू की वैल्यू क्या है, Q is what, minus seven, तो you can say Q is what, minus seven. And तीसरे वाले के अकॉर्डिंग आप बनाओगे तो roots are minus one and minus three, so equation बनेगी x square minus sum of roots, sum of roots क्या होगा, माइनस फोर, तो minus of minus four into x plus product of roots, इन दोनों का प्रोडक्ट क्या है, थ्री इक्वल्स टू जीरो, तो x square plus four x plus three equals to zero, and here the value of r is correct, तो आर की वैल्यू यहां पर करेक्ट है, मतलब three is correct, so r is what, three, r की वैल्यू क्या हो गई, थ्री हो गई, ठीक है, आर की वैल्यू थ्री हो गई।
राइट। तो मेरे पास पी क्यू आर तीनों की वैल्यू आ गई, मतलब मेरे पास इक्वेशन क्या बन गई, p x square in two x square minus seven x plus three equals to zero. अब आपको ऐसी इक्वेशन बनानी है जिसके रूट्स ऑपोजिट साइन के, तो आपको क्या करना है, सिंपल x की जगह x को माइनस एक्स से रिप्लेस कर देना है। x को माइनस एक्स से रिप्लेस करोगे तो क्या बनेगा, ये तो टू एक्स स्क्वायर ही रहेगा, है ना। ये माइनस एक्स रखोगे तो प्लस हो जाएगा सेवन एक्स, और इस पर तो ये तो कांस्टेंट है, इस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बराबर zero. So two x square plus seven x plus three equals to zero, that means option C is correct. Clear है? यस, सभी को समझ आ गई बात, बताइए। यस, क्वेश्चन नंबर 19, हाँ, x square, what is the number of real solutions of this equation, x square minus four mod x minus twenty one equals to zero. और यहाँ पर माइनस है, अगर तीनों नंबर प्लस होते तो ऐसा क्वेश्चन हम पहले भी कर चुके हैं। अगर तीनों पॉजिटिव होते तो इसके जीरो रियल रूट्स होते, क्योंकि उसको इक्वल में जीरो लाना पॉसिबल ही नहीं था, तीनों पॉजिटिव नंबर का सम जीरो नहीं हो सकता। लेकिन यहाँ पर माइनस लगा हुआ है तो इसके रियल रूट्स हो सकते हैं। ठीक है, निकालेंगे जरा इसके रियल रूट्स कैसे निकालेंगे। देखो आप मॉड एक्स को कैसे डिफाइन करते हो, how do you define mod x. अभी मैंने बताया था कुछ देर पहले कि mod x is equal to x when x is positive greater than equal to zero and mod x is equal to minus x when x is negative, है ना। जैसे माइनस थ्री को अगर मॉड के अंदर रख दें तो प्लस थ्री बन जाता है, उसका साइन चेंज हो जाता है, है ना। तो mod x becomes minus x, तो minus of minus three that is what plus three, right. तो सबसे पहले मैं एक अजम्पशन लेता हूं कि if x is greater than equal to zero तो mod x will become plus x, तो ये बन जाएगी equation x square minus four x minus twenty one equals to zero. और दूसरा अजम्पशन मेरा ये है कि अगर मैं x को लेस देन जीरो लेता हूं तो मेरे पास ये इक्वेशन मॉड x की जगह क्या आ जाएगा, माइनस एक्स, और माइनस माइनस मिलकर हो जाएगा प्लस, तो इक्वेशन बन जाएगी x square plus four x minus twenty one equals to zero. इस इक्वेशन के अगर मैं रूट्स निकालूं तो क्या आएंगे, देखो जरा इसके रूट्स क्या आएंगे। इसको दो पार्ट्स में ब्रेक करना है, सम आना चाहिए माइनस फोर, तो कैसे आएगा, सात और तीन इक्कीस, तो minus seven and plus three, तो x की वैल्यू क्या आ गई, plus seven and minus three. अब आप मुझे एक बात बताओ, जब मैंने ऑलरेडी अजम्पशन ले रखा है greater than equal to zero, तो ये रूट तो रूल्ड आउट हो गया, है ना, क्योंकि ये नेगेटिव है, क्योंकि मेरा अजम्पशन क्या था ये, तो x की वैल्यू क्या हो गई, सेवन हो गई, तो एक रूट तो आ गया यहाँ से। अगर मैं इसको दो पार्ट्स में ब्रेक करता हूँ, सम आ जाए माइनस फोर, तो सेवन एंड माइनस थ्री आएगा, ठीक है, सम आ जाएगा प्लस फोर, तो x की वैल्यू क्या आ जाएंगी minus seven and plus three. लेकिन मेरा अजम्पशन क्या था कि x is less than zero, x should be negative, तो ये वाला रूल्ड आउट हो गया, तो x की एक ही वैल्यू बची जो नेगेटिव है, दैट इज माइनस सेवन। तो मेरे पास x की कौन कितनी वैल्यू आई, दो, plus seven and minus seven. X की वैल्यू क्या आ गई, plus seven and minus seven. आप इसको सेटिस्फाई करा के देख लो, प्लस सेवन आप रखोगे ना तो seven square forty nine, twenty eight plus twenty one forty nine, minus forty nine plus forty nine मिलकर जीरो हो जाएगा। और माइनस सेवन रखोगे तो भी वही आएगा, क्योंकि मॉड तो उसको पॉजिटिव बना देगा। So that means there are two real roots of this equation. ठीक है, बहुत से लोग क्या करते हैं ना, ज्यादा होशियारी दिखाते हैं कि सर एक बार ये इक्वेशन बनेगी, एक बार ये इक्वेशन बनेगी, दो रूट इसके, दो रूट इसके, खत्म, चार रूट हो गए, है ना। पर ऐसा नहीं है, थोड़ा सा ध्यान से समझने की जरूरत है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, सवाल देखो क्या है। Quadratic equation x square plus twelve x minus twenty eight, twenty eight, x square plus sorry minus twelve x plus twenty eight equals to zero has roots p and q। तो इसके value of p and q क्या होंगी, सात नहीं चौदह और नहीं, अच्छा माइनस ट्वेंटी एट है तब तो आ जाएगा। माइनस ट्वेंटी एट को आप दो पार्ट्स में स्प्लिट करो, सम आना चाहिए प्लस ट्वेल्व। कैसे आएगा, माइनस ट्वेल्व आना चाहिए, minus fourteen and plus two करके आएगा। Product is minus twenty eight, sum is minus twelve. तो x की वैल्यू, अरे यार मैं बार बार माइनस प्लस गलत क्यों कर रहा हूँ, plus fourteen minus two plus twelve है ना वहां पर, तो x की वैल्यूज क्या हो गई, minus fourteen and plus two. These are the values of x and these are the roots p and q। ठीक है, तो मुझे एक इक्वेशन ये बनानी है जिसके roots p plus one and q plus one है। तो what is the value of a plus b? तो p plus one and q plus one की वैल्यू क्या होगी, आप देखो p plus one and q plus one किसके बराबर होंगे, इसमें प्लस वन किया तो माइनस थर्टीन एंड इसमें प्लस वन किया तो plus three, minus thirteen and क्या हो जाएगा ये प्लस थ्री हो जाएगा, right, minus thirteen and plus three हो गया। तो फाइंड ए प्लस बी। ठीक है, तो अब एक इक्वेशन आप ये बनाओगे, अब अगर कोई ऐसी इक्वेशन है जिसके root minus thirteen and plus three है, तो वो इक्वेशन क्या बनेगी, वो इक्वेशन क्या बनेगी, x square minus sum of roots. Sum of roots क्या हुआ यहाँ पर, इन दोनों का सम, इन दोनों का सम कितना हो गया माइनस टेन, तो minus ten into x plus product of roots. What is product of roots here? Minus thirty nine बराबर जीरो। ठीक है, अब मुझे एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट यहाँ पर क्या दिया गया है फोर, तो पूरी इक्वेशन में फोर से मल्टीप्लाई कर देता हूँ। So this equation can be written as four square, four x square plus forty into x and minus this into four. ये इसको चार से गुणा करोगे कितना आएगा एक सौ छप्पन बराबर जीरो। मुझे क्या चाहिए यहाँ पर ए प्लस बी, तो ए और बी क्या है इन दोनों के कोफिशिएंट। तो ए प्लस बी क्या होगा, a is what forty and b is what minus one fifty six. इन दोनों को जोड़ा तो माइनस एक सौ सोलह आ रहा है, है ऑप्शन में नहीं है, सो नन ऑफ these हो गया। यही आ रहा है ना, आप चेक करो एक बार, कैलकुलेशन चेक कर लो, यस और नो, यही आ रहा है, none of these, right. Next question देखेंगे। Sum of the roots of the quadratic equation is one less than product of roots. If one root is one more than other root, find the product of the roots. Both the roots of the equation are greater than zero. Both the roots are positive. Sum of the roots of the quadratic equation is one less than the product of roots. अच्छा ठीक है, तो sum of roots is alpha plus beta and product of roots is alpha into beta, and इससे वन कम है ये, ठीक है। If one root is one more than the other, तो मैंने मान लिया कि भाई alpha is k plus one and beta is k, दोनों के बीच का डिफरेंस वन हो गया, एक रूट एक दूसरे से एक ज्यादा है। तो अल्फा प्लस बीटा कितना हो गया यहाँ पर, इन दोनों का sum two k plus one. Alpha into beta क्या हो गया, k into k plus one, which is what k square plus k, है ना, इनका प्रोडक्ट के स्क्वायर प्लस के आएगा ना, इनको मल्टीप्लाई करोगे माइनस वन, ठीक है। तो मेरे पास ये इक्वेशन अपने आप में फिर एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ गई, k square minus three k minus two equals to zero, यही आएगी है ना, नहीं k square minus k minus two, k square minus k minus two equals to zero, यही बनेगी। माइनस टू को दो पार्ट्स में मुझे ब्रेक करना है, सम आना चाहिए माइनस वन, तो मैं क्या करूंगा minus two into plus one, तो के की वैल्यू क्या आ जाएगी plus two and minus one, plus two and minus one. K की value plus two and minus one आ गई, लेकिन मुझसे का, क्या कहा गया है, कि both the roots are greater than zero, तो both the roots are positive, so can k be negative? K तो इसका एक रूट है, ये नेगेटिव तो नहीं हो सकता क्योंकि दोनों रूट पॉजिटिव बोले हैं, तो दिस इज रूल्ड आउट। तो k की वैल्यू क्या हो जाती है, टू हो जाती है मेरे पास। K की वैल्यू टू हो जाती है तो ये रूट मेरे पास क्या होगा, alpha is two plus one three and beta is what, two. हमें क्या पूछा है, product of roots. तो what is product of roots, three into two six, option C. ठीक है, चलिए अगला, अब दो एक सवाल और बचे हैं, बस जल्दी से इनको खत्म करते हैं। Quadratic equation p x x square plus p x plus q equals to zero has two roots two m and three m, where m is an integer. Which of the following is a possible value of p square plus q? Yes, p square plus q की पॉसिबल वैल्यू मुझे बतानी है। ओके, बताइए जरा, सोचो, ट्राई करो, कैसे करोगे, कैसे सॉल्व करेंगे इसको। टू टू फोर्टी एट यहाँ पर सचिन का आंसर है, प्रवीण का आंसर है बी। चलिए ओके, तो देखो इसका सम ऑफ रूट्स क्या होगा, माइनस पी अपॉन वन, यानी minus p, and that is equal to sum of roots two m plus three m is five m. ठीक है, एंड प्रोडक्ट ऑफ रूट्स क्या होगा, क्यू अपॉन वन, यानी q, and that is equal to, that is equal to product, इन दोनों का प्रोडक्ट कितना है, six into m square, six m square, ये होगा इनका प्रोडक्ट, राइट। तो what is p square plus q, तो पी स्क्वायर प्लस क्यू अगर मुझे चाहिए, पी स्क्वायर प्लस क्यू, देखो पी स्क्वायर कितना हो गया, इसका स्क्वायर किया twenty five into m square and plus q, q is what, six m square. Now twenty five plus six is thirty one m square. ठीक है, M has to be an integer, ये आप ध्यान रखना है। अब मैं अगर पहला ऑप्शन लेता हूं 248, अगर मैंने पहला ऑप्शन लिया 248 सपोज, तो मैं रखूंगा 31m स्क्वायर की वैल्यू 248 के बराबर, ठीक है। 31 से तो ये कट जाएगा, 31 से जाएगा ये 8 टाइम्स, पर m की वैल्यू यहां पर आएगी root eight, which is not an integer, है ना। M स्क्वायर अगर 8 है, अगर m एक इंटीजर है तो m स्क्वायर एक परफेक्ट स्क्वायर होना चाहिए, जो कि पॉसिबल यहां पर पहले केस में नहीं है। सेकंड केस मैंने लिया 496, तो 31m स्क्वायर बराबर 496 है। तो आप क्लियर देखो कि 496 248 का डबल है, तो ये डबल बार कटेगा, 16 बार कटेगा, तो m की वैल्यू एक इंटीजर आएगी कि नहीं आएगी? M की वैल्यू इंटीजर आ जाएगी, मतलब B option is correct, option B is correct, ठीक है, यस। चलिए question number 23, find the minimum possible value of the sum of the squares of the roots of the equation this. ठीक है, इसकी मिनिमम पॉसिबल वैल्यू, तो x स्क्वायर इक्वेशन है मेरे पास, x square plus p plus two x minus p plus five equals to zero, this is the equation, ठीक है। Minimum possible value of the sum of squares of the roots, यानी alpha square plus beta square, alpha square plus beta square, इसकी मुझे मिनिमम पॉसिबल वैल्यू चाहिए। Now how do you calculate, because यहां पर p वेरिएबल के टर्म्स में इक्वेशन दे रखी है, तो अल्फा एंड बीटा तो नहीं निकाल सकते, alpha plus beta and alpha into beta जरूर निकाल सकते हैं p के टर्म्स में। तो इसको मैं क्या लिख सकता हूं, सबसे पहले ऐसे लिख दूं, alpha plus beta whole square minus two alpha beta, ये लिख देते हैं सबसे पहले, इसको ये लिख दें। अच्छा, इसके बाद आप देखो अल्फा प्लस बीटा क्या हो गया, अल्फा प्लस बीटा हो गया मेरे पास यहाँ पर p plus two, p plus two whole square minus two into alpha into beta, तो two into alpha into beta is minus p plus five, और माइनस माइनस मिलकर हो जाएगा प्लस, तो plus two into p plus five, agree. तो ये हो जाएगा क्या, p square, p square plus four p, four p plus two p यानी सिक्स पी, तो p square plus six p हो गया, है ना, और ये आएगा फोर, फोर प्लस टेन यानी फोर्टीन। अब जब भी मैंने आपको बताया कोई भी क्वाड्रेटिक फंक्शन है उसमें अगर एक्स स्क्वायर का टर्म्स या जो भी है पी स्क्वायर का टर्म्स पॉजिटिव है, so you will definitely get a minimum value. ये चीज हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं ना, अभी डिस्कस की थी, आपको याद याद दिलाता हूं, अभी डिस्कस की थी हमने थोड़ी देर पहले, ये रहा इस सवाल में हमने कहा कि जब भी ए की वैल्यू पॉजिटिव होती है will get some minimum value, और ए की वैल्यू अगर नेगेटिव होती है will get some maximum value. तो यहां पर ए की वैल्यू पॉजिटिव है, है ना, ए की वैल्यू पॉजिटिव है, यानी एक्स स्क्वायर जो पी स्क्वायर का टर्म्स है वो पॉजिटिव है। So we will get a minimum value. और वो मिनिमम वैल्यू किसके बराबर होती है, मैंने बताया था minus b upon two a के बराबर होती है, है ना। मिनिमम वैल्यू किसके बराबर होती है, minus b upon two a के बराबर होती है। तो इसकी जो मिनिमम वैल्यू होगी वो किसके बराबर होगी, माइनस बी, तो माइनस का six upon two into a is what one, so it is what minus three, ठीक है। लेकिन this is the minimum value, minimum value लाने के लिए p की वैल्यू ये होगी, मिनिमम वैल्यू लाने के लिए p की वैल्यू ये होगी, है ना। लेकिन ये फंक्शन की मिनिमम वैल्यू नहीं है, ये तो वो पॉइंट है p जहां पर इस फंक्शन की मिनिमम वैल्यू मिलेगी। तो p की वैल्यू मेरे पास माइनस थ्री रखने पर ये फंक्शन की वैल्यू क्या आ रही है, आप देखो, माइनस थ्री का square plus six into minus three plus fourteen, तो this is nine, nine plus fourteen is twenty three, twenty three minus eighteen is what five, तो this is the minimum value five, ठीक है। तो आंसर इज सी। अब सपोज ये minus b upon two a वगैरह किसी को नहीं पता, कुछ नहीं पता आपको, ग्राफ व्राफ कुछ नहीं आता, तो भी क्या आप इसकी मिनिमम वैल्यू निकाल सकते थे by using some basic maths? Yes, निकाल सकते हैं। देखो पी स्क्वायर, मेरे पास इक्वेशन क्या है, p square plus six p plus fourteen, यही है ना, p square plus six p plus fourteen, ये एक फंक्शन है, इसकी मिनिमम वैल्यू मैं कैसे निकालूंगा, देखो इसको मैं परफेक्ट स्क्वायर बनाना चाहूं तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं, p square this is what two into three into p, तो a square plus two a b plus b square आपको पता है, यहाँ पर बी की जगह अगर मैं थ्री रखूंगा तो यहाँ नाइन रख देता हूँ प्लस फाइव, तो ये जो नंबर बन गया ये क्या बन गया, पी प्लस थ्री का होल स्क्वायर बन गया ना, परफेक्ट स्क्वायर मैंने इसको बना लिया, पांच अलग से बचा। अब आप मुझे एक बात बताओ कि कोई भी परफेक्ट स्क्वायर कभी भी नेगेटिव हो सकता है क्या? नहीं हो सकता। तो किसी भी परफेक्ट स्क्वायर की जो मिनिमम वैल्यू है वो क्या होगी, जीरो होगी। तो मैं ये कह सकता हूं कि ये पूरे की मिनिमम वैल्यू कब होगी, बिकॉज ये तो एक कांस्टेंट टर्म है, ये मिनिमम होना चाहिए। अब किसी भी परफेक्ट स्क्वायर की मिनिमम वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी। तो इसको अगर मैंने जीरो रखा तो पूरे फंक्शन की मिनिमम वैल्यू क्या हो गई, जीरो प्लस फाइव यानी फाइव, फाइव तो आना ही है बिकॉज पांच तो दिया ही गया है वहां पर, राइट। तो मिनिमम वैल्यू इज फाइव। सो अगर यू आपको ये सब याद नहीं रहता minus b upon two a वगैरह, तो आप एक बेसिक मैथ्स लगाकर भी यहां पर कर सकते हो, थोड़ा सा कॉमन सेंस यूज करके, ठीक है। यस, चलिए क्वेश्चन नंबर 24 है, consider three numbers x y z, maximum of x y z plus minimum of x y z equals to 17, median of x y z minus mean of x y z. Now what do you mean by median and mean? Let's suppose मैं तीन नंबर्स लेता हूं, 18, 16 और लेट्स सपोज 21।
इनका मीडियन क्या होगा? Median is the middle value when these numbers are arranged in ascending order. तो मैंने तीन नंबर अगर असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज किए तो सबसे पहले मैं इनको असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करूंगा छोटे से बड़े क्रम में, 16, 18, 21। तो इनका जो मीडियन है वो ये बीच वाला नंबर है, ठीक है। और मीन का मतलब क्या होगा? इनका एवरेज। तो median maximum of X Y Z plus minimum of X Y Z is 17। Median यानी कि इनका मिडिल नंबर है ना, एंड माइनस मीन यानी इन तीनों का एवरेज, उनका difference is equal to 3। तो find the median of A B and C, ठीक है, not A B and C, X Y and Z, यहाँ पर ए बी सी नहीं है, एक्स वाई जेड है, ठीक है। ये सवाल आप होमवर्क में ट्राई करेंगे, और ये क्वेश्चन नंबर 25 ये भी आप होमवर्क में ट्राई करेंगे, बहुत ही प्यारा सवाल है, दो सवाल आपके होमवर्क में है। अगर आपको इन सवालों में डाउट आता है तो आप डाउट को डिस्कस कर सकते हो, एक टेलीग्राम ग्रुप है, और अगर आप मुझसे वहां पर पूछेंगे तो मैं इसका सॉल्यूशन भी वहां पर पोस्ट कर दूंगा दोनों सवालों, ठीक है। टेलीग्राम ग्रुप का नाम है sumit sir doubt cracker. Classes के अपडेट्स के लिए और डाउट्स के डिस्कशन के लिए आप इस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, sumit sir doubt cracker. कोई भी आप डाउट डिस्कस करना चाहते हो, ठीक है, कोई भी डाउट पोस्ट करना चाहते हो, फ्रेंड्स से डिस्कस करना चाहते हो, लाइक माइंडेड पीपल से डिस्कस करना चाहते हो जो लोग बैंकिंग की तैयारी कर रहे हैं, तो आप इस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। बाकी इन दो सवालों के सॉल्यूशन भी वहां पर पोस्ट कर दूंगा, ठीक है, क्लियर। चलिए, तो ये कंप्लीट सेशन था मेरा क्वाड्रेटिक के लिए। उम्मीद करता हूं ये सेशन आपको पसंद आया होगा। पसंद आया कि नहीं आया पहले ये बताओ, मजा आया? कितने लोगों को मजा आया आज की क्लास में कंप्लीट क्वाड्रेटिक पढ़ने के बाद? और इससे बाहर कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं आएगा। क्वेश्चन अलग-अलग हो सकते हैं एग्जाम में आने वाले, लेकिन कॉन्सेप्चुअली सारी चीजें हमारी डन है। आप अगर सारा पूरी क्लास एक बार रिवाइज कर लोगे, 1 से लेकर 25 तक क्वेश्चन इंक्लूडिंग बेसिक्स, तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी कभी भी फ्यूचर में, ठीक है। चलिए, तो अगर आपको सेशन अच्छा लगा हो तो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर भी कीजिएगा। वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Thank you so much.